Welcome to prep and crack career on the track. आप सभी का वेलकम है prep n Crack के एजुकेशनल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। जी हाँ बिल्कुल, ये आपका लास्ट पेपर हुआ, यानी कि आज के दिन का शिफ्ट टू का paper, paper number fourth CET के लिए। और पेपर बिल्कुल अपने पास आ चुका है और इसका करेक्ट जो आंसर होगा, इसका जो सोल्यूशन होगा, मैं आपको बताने वाला हूं यहां से। तो यहां से देखिए, सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं तो पहला जो क्वेश्चन लिखा हुआ है यहां पर, पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है अमन ओस तथा बोरो किस फसल से संबंधित है। क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है अमन ओस तथा बोरो किस फसल से संबंधित है। तो याद रखें ये चावल की फसल के नाम है या फिर ये चावल की फसल से संबंधित नहीं है बेटा यहाँ पर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ अपना? बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हुआ, जिसका आंसर हुआ अपना चावल। उसके बाद लिखा हुआ है पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित अभिजीत सेन निम्नलिखित में से किस पेशे से संबंधित थे। यानी कि ये हुआ कि ये जो पुरस्कार मिला गया था पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित, किसको सम्मानित किया गया था? अभिजीत सेन को किया गया था। वो किस पेशे में थे? साहित्य में थे, खगोल में थे या फिर किस में थे? तो यहां से ये अर्थशास्त्र वाला पार्ट आता है, यहां से डी ऑप्शन करेक्ट होगा कि अभिजीत सेन अर्थशास्त्र से संबंधित थे। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का हॉट स्पॉट कहलाता है? क्या लिखा हुआ है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का हॉट स्पॉट कहलाता है? तो यहां से जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा बेटा अपना? पश्चिमी घाट। क्या आंसर हुआ इसका? करेक्ट ऑप्शन हुआ यहाँ पर सी, जिसको किस नाम से जाना गया? पश्चिमी घाट के नाम से जाना गया। इसके बाद अगर हम बात करें आपसे तो क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्थ की हम बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, क्वेश्चन लिखा हुआ है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है बेटा, ध्यान से देखो। ओ को थोड़ा सा रुक जाओ बेटा यहाँ पर, ले जी ले जी, ये लो सब, बहुत बढ़िया बात है। तो यहाँ पर ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी फसल राजस्थान में जायद के मौसम में उत्पादित नहीं की जाती। मतलब क्या हुआ, कौन सी ऐसी फसल है जो राजस्थान में जायद के मौसम में उत्पादित नहीं की जाती? तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा अपना सोयाबीन। यहां से सही आंसर क्या हुआ बच्चे? सोयाबीन यहां से सही आंसर हुआ है। बात समझ में आ गई जी, बिल्कुल सोयाबीन यहां पर आंसर होगा। इसके बाद अगर आपने क्वेश्चन नंबर फाइव यानी कि यहां पर जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जब वार्षिक वर्षा की कमी सामान्य वर्षा से अधिक होती है तब प्रचंड सूखे की स्थिति होती है। क्या लिखा हुआ है? भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जब वार्षिक वर्षा में कमी, यानी जब वार्षिक वर्षा जितनी मानी गई है उसमें अगर कमी और सामान्य वर्षा से अधिक होती है तो वो 50, यानी कि वार्षिक वर्षा से तो कम हो लेकिन सामान्य से ज्यादा हो पचास प्रतिशत, तो वहां पर करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हुआ।
इसके बाद यहाँ से देखिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का शुभारंभ कब हुआ, क्या कहाँ से हुआ? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अपने पास करेक्ट आंसर आ गया बेटा, ये देखिए। तो यहाँ से देखिए झालावाड़ राजस्थान से हुआ या बलिया उत्तर प्रदेश से हुआ, जल्दी से बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। या फिर पटना बिहार से हुआ या सूरत गुजरात से हुआ? तो यहाँ पर राइट आंसर हुआ अपना बलिया, जो कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश से संबंधित है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन अपने पास आ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? क्या लिखा हुआ है? कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेजबानी कौन सा देश करेगा, यहाँ पर यह चीज लिखी हुई है। तो इसका एक बार कमेंट बॉक्स में आंसर सेंड करें मुझे। लीजिए बेटा, क्या इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताएं यहां से। चलिए, क्या विक्टोरिया हुआ या फिर विक्टोरिया के साथ साथ बताएं जल्दी से कौन सा आंसर होगा यहाँ पर। जी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन बताए तो करेक्ट ऑप्शन अपने पास आ रहा है विक्टोरिया और साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने दिया है उनका सही आंसर हुआ अपना। जी बिल्कुल सही बात है। इसके बाद हम बात करेंगे महारानी विक्टोरिया के क्वेश्चन नंबर एट को बड़े ध्यान से देखना। क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है कि महारानी विक्टोरिया के स्वर्ण जुबली उत्सव में भाग लेने के लिए अठारह में मारवाड़ के प्रतिनिधि, मारवाड़ी के प्रतिनिधि के रूप में किसे इंग्लैंड भेजा गया था? तो एक बार जल्दी से बताएं किसे इंग्लैंड भेजा गया था। पहला सिंह लिखा हुआ, सॉरी पहला विजय सिंह आंसर है यहाँ पर, और विजय सिंह के बाद यहाँ पर देखिए जसवंत सिंह आंसर है, फिर देखिए यहाँ पर प्रताप सिंह आंसर है, और प्रताप सिंह के बाद यहाँ पर कल्याण सिंह आंसर दिया हुआ है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या होगा बेटा, प्रताप सिंह। क्या प्रताप सिंह यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होने वाला है। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर, तो क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर मैं आपसे बात करूं तो कहा जा रहा है कि जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, लोक परिषद का सातवां अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? सातवां अधिवेशन कहाँ पर आयोजित हुआ था? जल्दी से क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए बेटा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, कहाँ पर हुआ था? जयपुर में हुआ था, अजमेर में हुआ था, जोधपुर में हुआ था या फिर उदयपुर में हुआ था? तो ये जो सातवां अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ये कहाँ आयोजित हुआ था बेटा? ये आपका सीधा जाता है कहाँ पर, आपका करेक्ट ऑप्शन उदयपुर की तरफ यहाँ पर बढ़ने की कोशिश करता है। ठीक है बेटा, इसके बाद यहाँ से क्वेश्चन नंबर टेन पे आ जाइए आप। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है ये भी ध्यान से देखते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन, देखो एक बार, किसके नेतृत्व में शेखावाटी किसान आंदोलन में दस हजार से अधिक जाट महिलाओं ने भाग लिया था? दस हजार से ज्यादा जाट महिलाओं ने भाग लिया था, किसका नेतृत्व था? तो उत्तमा देवी, राम देवी, किशोरी देवी और दुर्गा देवी शर्मा। तो यहां से करेक्ट ऑप्शन बताए कौन था बेटा, कौन था जिसके नेतृत्व में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है सी, यानी कि किशोरी देवी यहां पर सही आंसर है आपका।
और यहाँ पे लिखा हुआ है जय सिंह द्वितीय ने निम्न में से किस जगह वेदशाला नहीं बनवाई थी। जैसे जयपुर में भी वेदशाला बनी हुई है, दिल्ली में भी वेदशाला बनी हुई है। अब आपको बताना है कि कहाँ पर नहीं बनवाई थी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आता है बेटा, बिल्कुल जल्दी कराओ, जल्दी करा रहे हैं भाई, भक्के कहाँ जाऊँ फिर मैं, और पढ़ू ही नहीं क्या, ऐसे पढ़ू ही नहीं, पढ़ना तो पड़ेगा ना एक बार तो कम से कम। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में लिफ्ट नहरों की संख्या क्या है? और फिर जल्दी करवाए, तुम तो आंसर दिया करो एक बार जो तुम करके आए हो, हैं? तो यहाँ से करेक्ट ऑप्शन आता है अपना सेवन। सेवन का मतलब होता है बेटा इंदिरा गांधी नहर परियोजना में लिफ्ट नहरों की संख्या सात है। बेरन तथा नारकोंडम है, बताओ ये दोनों क्या है, बेरन क्या है, नारकोंडम क्या है? भारत में, भारत में वनस्पति का नाम है ये, या फिर बताइए किसी भारत में ज्वालामुखी का नाम है, या फिर भारत में नदियों के नाम है, या फिर भारत में कृषि के प्रकार है। तो यहाँ पे बेरन तथा नारकोंडम क्या है, ये भारत में ज्वालामुखी के नाम है, मतलब ये बेरन और नारकोंडम ज्वालामुखी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर मैं बात करूं यहाँ से, तो क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, एक बार ध्यान से देखें। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है निम्न में से क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा एक युग्म राजस्थान के राज्यपाल के पूर्व पद सही नहीं है। मतलब कौन इसमें राजस्थान का राज्यपाल नहीं है, ऐसा समझे। देखो कल्याण सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, ठीक है, कलराज मिश्रा उत्तर प्रदेश के राज्यपाल और राम नाईक उत्तर प्रदेश के राज्यपाल, मदन लाल खुराना दिल्ली के मुख्यमंत्री। तो क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर बताएं, कौन सा आंसर होगा और कौन सा आंसर नहीं होगा, जल्दी से बताए बेटा यहाँ पर। तो कलराज मिश्र बिल्कुल इसका सही सही आंसर है। तो करेक्ट ऑप्शन हुआ इसका बी ऑप्शन, कलराज मिश्र, मिश्रा मतलब उत्तर प्रदेश के राज्यपाल। तो इसका आंसर आपका बी है, अगर आपने बी किया है तो बिल्कुल आपके खाते में जाता है एक अंक। अब यहां से देखिए यानी कि दो अंक, ठीक है। संसद राज्य सूची के विषय पर किस अनुच्छेद के तहत कानून बना सकती है? यानी कुछ राज्य सूची के काम है और कुछ संघ सूची के काम है। तो यहां कहा जा रहा है कि संसद राज्य सूची के विषय पर किस अनुच्छेद के तहत कानून बना सकती है, बताओ जी किसके बना सकती है। तो अपने पास यहां से आंसर आ रहा है, आंसर सीट में अपने पास जो आंसर आया अनुच्छेद 249। जी हाँ बिल्कुल, अनुच्छेद 249 के तहत ये काम होता है, अनुच्छेद 249। राजस्थान में मुख्यमंत्री पर्यटन उद्योग संबल योजना कब प्रारंभ की गई थी, यह बताया बेटा। 2021 में, 2020 में, 2018 में, है ना, और फिर साथ ही साथ 2019 में। छह जने बेटा जो देकर आए वो तो जवाब दीजिए, आप में से किसी ने एक ने भी नहीं दिया जवाब, तो एक का भी होता है यार, छह तो बहुत होते हैं, छह जनों के छह जवाब तो हो ही गए ना कम से कम। बताओ तो तुम जो देखे आए कम से कम वो तो बताओ।
ठीक है, तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन हो गया अपना 2021। और इसके बाद यहाँ से देखिए संबल योजना 2021 की बात हो गई। फिर देखिए यहाँ पर, चलो ठीक है, 17 क्या है, आर सी भंडारकर और आत्माराम पांडुरंग निम्नलिखित में से किस संस्था से संबंधित थे? तो आत्मीय सभा, होम रूल लीग या प्रार्थना सभा या रामकृष्ण परमहंस। जी बिल्कुल, अरे सब करवा देंगे, तुम एक बार आंसर तो दो जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट आंसर दो इन सबके। बहुत बढ़िया बात है बेटा। यहाँ से तो यहाँ से करेक्ट आंसर आता है आपका प्रार्थना सभा। अगर आपने ये प्रार्थना सभा का आंसर करा है तो बिल्कुल ठीक आंसर है। ठीक है, ये आपका वो पेपर है जो आया है। सहजोबाई का संबंध किस संप्रदाय से है? तो यहाँ से बताइए सहजोबाई का संबंध किस संप्रदाय से है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन जाता है चरणदासी। किससे है बेटा? चरणदासी से। इसके बाद यहाँ पर देखिए, ओहो हो, बहुत बढ़िया बात है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या कहता है बेटा, यहाँ पर देखना, स्वतंत्र भारत के, क्या लिखा हुआ है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री कौन थे? जल्दी से बताएं, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री कौन थे? एक बार जल्दी से इसका जवाब दे दे, फिर कंटिन्यू करते हैं। बहुत बढ़िया बात है डॉक्टर अंबेडकर साहब, बहुत बढ़िया। तो जल्दी जल्दी ऐसे आंसर आएंगे तो फिर अपनी क्लास भी जल्दी चलेगी। चलो फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर दे, निम्न में से कौन राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल सदस्य थी? पहली महिला राज्यपाल सदस्य कौन थी बेटा? शारदा भार्गव इसका सही आंसर होगा। तो करेक्ट ऑप्शन हुआ अपना बी, शारदा भार्गव। इसके बाद फिर अगर हम आगे बढ़े तो यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कहता है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन सूची का क्वेश्चन है, यानी मिलान का मामला है। देखो बेटा यहाँ पर सूची एक को सूची दो से मिलाए। विद्युत संयंत्र की अगर हम बात करें तो सतपुड़ा, धुअरन और टेनकपुर और दाबोल। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा ये कौन कहाँ कैसे है, ये बड़ा है महाराष्ट्र, उत्तराखंड, गुजरात और मध्य प्रदेश। अब इसका जो आपका आंसर होगा वो देख लीजिए एक बार, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, एक मिनट रुको। इसका करेक्ट ऑप्शन दिया हुआ है ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन में बेटा डी ऑप्शन को करेक्ट माना गया है। बिल्कुल की के अंदर यहाँ पे डी है, ए में फोर, बी में थ्री, सी में टू और डी में वन। आगे बात समझ। इसके बाद यहाँ से देखिए question number twenty two, question number twenty two क्या कह रहा है, राजस्थान में अंत्योदय योजना 1977 में आया था। तो अंत्योदय योजना जो 1977 का मुख्य उद्देश्य क्या था, 22 में देखें तो इसका मुख्य उद्देश्य था सबसे गरीब परिवारों को आर्थिक सहायता प्रदान करना। कागजों में होता ही है, ठीक है, सहायता प्रदान करना करेक्ट आंसर है। तो यहाँ से डी ऑप्शन बिल्कुल सरल का जवाब आ चुका है यहाँ पे। और यहाँ पर फिर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट 23, बिल्कुल 23 चल रहा है। राष्ट्रीय कृषि आयोग ने सामाजिक वानिकी पद का उपयोग सर्वप्रथम किस वर्ष में किया था? तो राष्ट्रीय कृषि आयोग ने सामाजिक वानिकी 1976, उन्नीस सौ छिहत्तर में किया था। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ इसका, ए हुआ।
मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नाहर नृत्य के आयोजन की परंपरा कहाँ प्रचलित है? नाहर नृत्य बताया बेटा 24 तो यहाँ लिखा हुआ या इसका करेक्ट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि मांडल। क्या आंसर होगा बच्चे यहाँ पर? मांडल यहाँ पर सही आंसर होगा। फिर अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पर, तो यहाँ लिखा हुआ है रूपायन संस्थान कहाँ स्थित है? 25, जल्दी से बताया बेटा, 25 रूपायन संस्थान कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर बताए तो यहाँ पर आपका ऑप्शन आता है बी, यानी कि बारुंदा। बी ऑप्शन करेक्ट है इसका, बारुंदा, मांडलगढ़ भीलवाड़ा, बिल्कुल सही है, मांडलगढ़ तहसील है भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट की। इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपसे तो 26 क्या कहता है यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर लो बेटा, अरे रुको रे रुको, 26 क्या कह रहा है? इंदिरा महिला, इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना संबंधित है। जल्दी से बताओ किससे सम, आज का पेपर टफ था। हाँ जी बेटा आज का पेपर टफ था, और गुरुजी को कर दो तैयार। तो यहाँ पे देखिए 26 का मेरे पास आंसर है, या फिर 26 का जो करेक्ट आंसर अपने पास आया है वो कौन सा है, ध्यान से देख ले, है ना बेटा, बहुत बढ़िया बात है। तो 26 कह रहा है बेटा इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना संबंधित है, किससे संबंधित है भाई ये? तो ये संबंधित है बी ऑप्शन जिन्होंने दिया है, प्रजनन आयु की लड़कियों और महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी नैपकिन का वितरण करना, यह हुआ आपका बी आंसर। करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ? बी। इसके बाद 27 में आ जाओ, 27 क्या कह रहा है? 27 आ जाओ भाई, कहाँ है? यहाँ है। राजस्थान में क्या बोला मैंने? राजस्थान में टंगस्टन, क्या लिखा हुआ है? राजस्थान में टंगस्टन का उत्पादन कहाँ होता है? राजस्थान में टंगस्टन का उत्पादन कहाँ हुआ है? तो यहाँ पर कहाँ हुआ है भाई टंगस्टन? डेगाना, खेतड़ी डेगाना, डेगाना नागौर में है शायद, है ना, तो डेगाना यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद मेरे पास 28 नंबर का क्वेश्चन आया भाई, और 28 क्या कह रहा है? ये कह रहा है श्यामपुरा और भाट नहरें संबंधित है। श्यामपुरा और भाट नहरें किससे संबंधित है? तो यहाँ से 28 का अपने पास आंसर आता है जयसमंद झील से। और इसके बाद गौरी सॉरी गरासिया जनजाति में मोर बंदिया रीति रिवाज, मोर बंदिया रीति रिवाज किस अवसर से जुड़ा हुआ है? तो यहाँ पर अब विवाह, विवाह से इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 देख लीजिए यहाँ से, और 30 क्या कह रहा है? 30 कह रहा है क्या, सुनो एक बार, निम्नलिखित में से कौन सिंचाई परियोजना स्थान जिला सुमेलित नहीं है? सिंचाई परियोजना के हिसाब से सुमेलित नहीं है। तो लिखा हुआ क्या है देख लो, यहाँ से लिखा हुआ है बेथली बारा, इंदिरा लिफ्ट, गंगा नहर, बाकली जालोर और भीमलत बूंदी। तो यहाँ पर 30 में आंसर बताइए, 30 का आंसर है बेटा बेथली बारा। आगे 31 से आपको सर करवाएंगे, लीजिए सर।
हाँ जी नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
गुड इवनिंग सबको भाई, गुड इवनिंग। कैसा हुआ पेपर? मस्त हुआ होगा। चेक कर लो एक बार, जिनका पेपर है वो भी देख लो, जिनका नहीं है वो भी देख लो। क्वेश्चंस हर एक एग्जाम के लिए सेम इंपॉर्टेंट होते हैं।
ये आपको सर यहाँ से करवाना है थर्टी वन से, फिर इधर से
थर्टी तक हो गया है? हाँ जी हाँ जी ठीक।
माइक लगाइए,
ओके ठीक है, चलिए थर्टी तक सर ने करवा दिया है।
यहाँ से यू कर लो, देखो इधर से ऊपर और इस वाले से नीचे, इधर से ऊपर,
ओके डन डन डन, वैसे नहीं होगा, चलिए ठीक है।
नहीं जी बस ज़्यादा मत करो, जहाँ हुआ वैसे कर लो।
ये आ गया है thirty one e Mitra at home. देखिए करंट अफेयर में हमने बहुत बार पढ़ा है कि दो शहर है राजस्थान के जहाँ पर डायरेक्ट जो है आपके घर पे कुछ नाममात्र का शुल्क लेके और ये फैसिलिटी राजस्थान सरकार ने शुरू की थी कि कुछ भी आपको बनवाना है तो बीस पचास साठ रुपए का समथिंग वो चार्ज था, वो दे करके आप ई मित्र वाला जो है वो खुद आपके घर पे आ जाएगा, है ना। हम्म, थोड़ा सा एक सेकंड इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं। हाँ वॉइस कम आ रही है अभी, ठीक आ रही है? एक बार बताइएगा, है ना। अभी देखिएगा एक बार वॉइस ठीक आ रही है क्या, चेक कर लीजिए एक बार, है ना। तो ई मित्र एट होम जोधपुर और जयपुर, यहाँ पे दो जगह यहाँ पर शुरू किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। थर्टी वन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन फरवरी 2022 जो है ये किस संस्थान की मेजबानी द्वारा जो है ये किया गया था? तो इसमें जो संस्थान है वो भारत का वो है टी ई आर आई, यानी कि ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान भारत सरकार का जो है इसकी मेजबानी के द्वारा ये जो सम्मेलन है ये किया गया था। याद रखिएगा कौन सा सम्मेलन है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, राजस्थान का कौन सा जिला, आगे देखिए, राजस्थान का कौन सा जिला औसत वार्षिक वर्षा की मात्रा जो है सर्वाधिक प्राप्त करता है? कौन सा जिला, अगर स्थान की बात करते तो माउंट आबू की बात करते ना, तो जिला जब है तो डेफिनेटली कहाँ की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं झालावाड़ की। तो झालावाड़ जो है सर्वाधिक औसत वर्षा जो है प्राप्त करता है। नेक्स्ट देखिएगा, किस वर्ष राजस्थान सेवा संघ का स्थानांतरण जो है अजमेर में हुआ? याद रखिएगा सवाल नंबर चौंतीस पे की बात कर रहे हैं। राजस्थान सेवा संघ का स्थानांतरण अजमेर में हुआ, कब हुआ? 1920 में हुआ था। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए सही है और ज़्यादातर जो है आप लोग सही करके आए हैं, मैं जैसा कि देख पा रहा हूँ। कमेंट सेक्शन में भी चालू रखो भाई, कमेंट वमेंट भी है ना, और एक बार शेयर वेयर कर दो अपने अपने सोशल मीडिया हैंडल पे, ताकि जो लोग आपके साथी हैं, जो लोग पेपर दे के आए हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं सारे। और अपने जो स्टेटस वगैरह पे वो भी शेयर कर दिया करो आप, है ना, ताकि बाद में भी उनको देखना हो तो एक ऑथेंटिक जो आंसर की है वो मिल जाए और उससे मिला सकें हम सब। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, थोड़ा सा ज्यादा ऊपर हो गया। हम्म। ये देखिए, कथौड़ी जनजाति मुख्य रूप से किस जिले में पाई जाती है? तो ये बहुत ही मतलब सिंपल से सिंपल से भी सिंपल वाले सवाल हैं तो राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर के। हाँ चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा धीरे चलते हैं। कथौड़ी जनजाति का जो संबंध है मूल रूप से डूंगरपुर से है, तो ये बिल्कुल सामान्य से भी सामान्य सवाल है मुझे लगता है। और आप में से किसी का भी ये वाला सवाल तो गलत होना ही नहीं चाहिए, मतलब हुआ भी नहीं होगा ऐसी उम्मीद है मेरे को। और आज के पेपर में तो तोड़ फोड़ करके आए हो, गदर मजा के आए हो, ये बढ़िया मेरे को लग रहा है कि पेपर देख के कि बहुत बढ़िया, मतलब हंड्रेड प्लस मुझे लग रहा है आप सही करने वाले हो इसमें, हंड्रेड टेन, हंड्रेड ट्वेंटी। और क्योंकि पता ही है आपको पंद्रह गुना ही पास करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करेंगे, तो नेगेटिव मार्किंग भी इसमें नहीं है, तो डेढ़ सौ की डेढ़ सौ चिपका के आए हो ना पूरे, जो नहीं आ रहे थे उनको भी ठोक के आना था और सब लोग करके ही आए हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है ना। चलो नेक्स्ट देखिएगा, मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित चामुंडा माता मंदिर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो कौन सा आएगा? राव जोधा। राव जोधा के द्वारा इस चामुंडा माता मंदिर की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षित क्षेत्र झुंझुनू जिले में विस्तृत नहीं है? झुंझुनू जिले में तीन संरक्षित क्षेत्र जो है, चार में से हैं, इनमें से कौन कौन से हैं भाई? शाकंभरी है, बिल्कुल है, उदयपुर वाटी के पास, मनसा माता ये झुंझुनू के पास ही है, बीड़ ये भी झुंझुनू के पास ही है, गोगेलाव जो है ये झुंझुनू में नहीं है। तो इसका जो इस सवाल का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए गोगेलाव। ठीक है, क्लियर है? हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, मेवाड़ राज्य में महकमा खास की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? महकमा खास, देखो ऐसे सवाल बड़े पूछे जा रहे हैं। अभी सुबह वाली शिफ्ट में जो पेपर हुआ था वहां पे एक सवाल आया था इजलास खास, है ना, वो किसने स्थापित किया। अब शाम वाले में आ गया महकमा खास। अभी वो आ, मोर बिंदिया वाला सवाल सुबह वाले में भी आया था, अभी वापस से आ गया। किशोरी देवी वाला सवाल जो है सुबह वाले पेपर में भी था, अभी वाले में भी है। तो बहुत सारे क्वेश्चन तो ऐसे रिपीट हो रहे हैं, है ना। तो अब देखिएगा इसमें एक बार, मेवाड़ राज्य में महकमा खास की स्थापना करने वाले जो शासक थे वो थे कौन? महाराणा शंभू सिंह। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा option number A is the right answer of this question. ठीक है, नेक्स्ट चलिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा कृषि कृषि क्षेत्र भारत सरकार की बाजार हस्तक्षेप योजना के अंतर्गत आता है? देखिएगा तो इसका सही जो उत्तर है वो कौन सा हो जाएगा? कौन सा कृषि कृषि के बहुत सारे क्षेत्र होते हैं ना, उनमें से कौन सा जो है बाजार हस्तक्षेप योजना के अंतर्गत आता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वानिकी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है। ध्यान रखिएगा question number thirty nine option number A. ठीक है, नेक्स्ट आगे चलिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान Indian Institute of Sugar Cane Research कहाँ पर स्थित है? देखिए ध्यान है आप सबको पता है कहाँ पर स्थित है।
ये है कहाँ पर? लखनऊ में। लखनऊ कौन सा ऑप्शन है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए जो है क्या कह रहा है कि लखनऊ में है कौन सा? भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है, है ना। बढ़िया, आराम से कर रहे हैं इसको, पूरा सॉल्व करेंगे, डेढ़ सौ की डेढ़ सौ यहाँ पर करने वाले हैं, है ना। और आराम से बने रहो, लगातार एक बार अपने अपने सोशल मीडिया हैंडल पे शेयर कर दो, ग्रुप्स वगैरह में डाल दो, मिला लेंगे, अभी तुरंत पता लग जाएगा कितने सही बैठ रहे हैं कितने गलत बैठ रहे हैं, है ना। डेढ़ सौ सवाल थे, नेगेटिव मार्किंग थी नहीं, मजा आया होगा पेपर करने में। लेवल इतना ज़्यादा कोई हार्ड वाला था नहीं, एक मीडियम सा लेवल था। कुछ एक सवाल जो है वो काफ़ी अच्छे स्तर के थे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मुझे लगता है कि आ, थोड़ा सा सही रहा मामला। हाँ, क्लास से भी डेफिनेटली क्लास से भी आए हैं सवाल, देखिएगा। क्लास हालांकि इस वाले सेगमेंट में ज़्यादा हो नहीं पाई, लेकिन आरएस वाले सेगमेंट में जो कंप्लीट वाला हमने किया था सम्यक वाले प्लेटफॉर्म पे, वहाँ से लगभग पूरे सवाल जो है वहाँ से डेफिनेटली, क्योंकि वहाँ पर एमसीक्यूज़ में भी और डिस्क्रिप्टिव में भी दोनों में लगभग डेढ़ सौ के आसपास क्लासेस हुई थी, तो वहाँ से बाहर तो कुछ गया नहीं है ना। देखिएगा, साहित्य एवं साहित्यकार के युग्म में असंगत जो है छांटिए। देखिए, राजप्रकाश किशोरदास बिल्कुल ठीक है, अमरसार के जीवधर थे, पाबू प्रकाश के मोरजी आशिया थे, लेकिन राजवल्लभ के महाराणा कुंभा नहीं थे, है ना, ध्यान है ना आपको। तो ऑप्शन नंबर जो है बी सही हो जाएगा, है ना। हाँ, कोई बात नहीं, जो नहीं कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप इसकी तैयारी कर रहे हो या आपने एग्जाम दिया है तो ही आपको देखना है। आप राजस्थान का कोई भी एग्जाम दे रहे हो, REET अभी अगले महीने में ही तो है, सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी को REET है, तो उसमें भी आने वाला है राजस्थान पूरा का पूरा। तो इतने सारे, ये देखो आप डेढ़ सौ डेढ़ सौ करके चार पारियों में चार पेपर हुए हैं, यानी कि लगभग 600 सवाल जो है एक बार निकाल लो, क्या पता इन 600 में से 6 सवाल भी आ गए तो कितना फायदा होने वाला है। वहां पर तो नेगेटिव मार्किंग भी मिलेगी आपको, है ना, और यहाँ से नौकरी नहीं मिल रही है, वहां से तो नौकरी मिलेगी। REET की मेन एग्जाम जो है वहां से पास करते ही सीधा आपको ज्वाइनिंग मिलने वाली है ना। तो सारे पेपर देखा करो भैया और उनका सॉल्यूशन तो जरूर देखा करो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए फोर्टी टू पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू ये देखिएगा, ये थोड़ा सा पेज इसमें सवाल पहले पढ़ना पड़ेगा। अधोलिखित में से कौन सा युग्म जो है या प्राचीन अंचल जो है सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही नहीं सुमेलित है, ध्यान ये रखना है ना। यानी कि चार में से तीन जो जिले हैं, तीन जो एरिया है, क्षेत्र जो है, उनके प्राचीन नाम दे रखे हैं कि सही है, और एक का प्राचीन नाम जो है वो गलत दे रखा है, तो हमें ये पहचानना है कि कौन सा गलत है। पहला तो देखो इसमें जो दे रखा है वागड़, सीकर, झुंझुनू, क्या सीकर झुंझुनू को वागड़ कहते हैं क्या? नहीं कहते ना, शेखावाटी में आता है ना, तो सीधा सीधा पहला ही गलत आ गया ना। सुमेलित नहीं का मतलब गलत बताना है, तो पहला गलत है, और बाद में आगे के तीन ऑप्शन और देख लेते हैं, देख लो क्या दिक्कत है, देखने में क्या जा रहा है। शिवी चित्तौड़गढ़ बिल्कुल ठीक है, सपालदक्ष अजमेर नागौर ये भी ठीक है, अर्बुद देश जो है सिरोही वाला माउंट आबू वाला जो इलाका है वो भी एकदम ठीक है, है ना। तो बाकी सब ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा यानी कि कौन सा गलत सुमेलित है, यानी कि सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित नहीं है, कौन सा? वागड़। वागड़ तो डूंगरपुर बांसवाड़ा वाला इलाका है, शेखावाटी को वागड़ कैसे कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, मिलाते हुए चलिए भाई, है ना, जिसने पेपर दिया है उसको भी मिलाना है, जिसने नहीं दिया है उनको भी मिलाना है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इससे आपने पेपर दिया या नहीं दिया, इससे कोई ज़्यादा अंतर आने वाला है नहीं, तो थोड़ा सा इस चीज़ का भी ध्यान रखिए भाई, है ना। नेक्स्ट देखिए, यहाँ से क्वेश्चन नंबर 43, ये कौन सा सवाल है? भारत के संविधान का कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम राजस्थान मंत्रिपरिषद के आकार को सीमित करता है? जो कह रहा है कि मंत्रिपरिषद का आकार इतना ही रहना चाहिए, है ना, तो वो जो है कौन सा अधिनियम है? ये है इक्यानवेवां संशोधन अधिनियम, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संविधान का इक्यानवेवां संशोधन अधिनियम 2003 जो है ये मंत्रिपरिषद के आकार को सीमित करता है, नियंत्रित करता है, फिक्स कर देता है कि हाँ भाई इससे ज़्यादा 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया, आपके कमेंट वगैरह भी मैं देख पा रहा हूँ, बहुत बढ़िया, बिल्कुल। चलिए अब आ गया आरटीजीएस का जो लाइव रन है वो कब से शुरू हुआ? देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अच्छा अच्छे अच्छे सवाल है, करंट अफेयर के तो बड़े शानदार सवाल है भाई, ये अच्छे लेवल के सवाल है ना, इसमें इनको ऐसा नहीं बोल सकते कि बड़े ही ईजी किस्म के सवाल है, बहुत ही अच्छे सवाल है ना। आरटीजीएस, आरटीजीएस को जो को, का जो लाइव रन है वो कब किया गया था? 2004 में किया गया था। 2004 कौन से ऑप्शन में यहाँ पर? ऑप्शन नंबर डी 44, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर 45 पे आ जाइए, फटाफट से आ जाओ। निम्नलिखित में से किस एक जिले में गोडवाड़ी बोली बोली जाती है? गोडवाड़, गोडवाड़ वाला इलाका कौन सा है? जालौर वाला इलाका है ना, ध्यान है आपको, याद है बोली, राजस्थान की बोलियां और भाषा साहित्य, ये पूरा टॉपिक हमने बड़े अच्छे से कवर किया था, है ना। तो इसका जो सही उत्तर है क्या हो जाएगा? जालौर हो जाएगा भैया ना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए भाई क्वेश्चन नंबर 46, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त जानकी लाल भांड का संबंध किससे है? देखिए भांड सुनने में जो आ रहा है, ये जो भांड जाती है उसका मुख्य रूप से जो संबंध है वो स्वांग से है। स्वांग रचते हैं, भिन्न भिन्न तरह के जो स्वांग हैं वो रचते हैं। तो इसमें ऑप्शन में देखिए स्वांग कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए में। ख्याल भी हमने पढ़े, कुचामनी ख्याल, जयपुरी ख्याल, रम्मत हमने पढ़ी, बीकानेर का जो आचार्यों का चौक है, पुष्करना ब्राह्मणों का वो जो पूरा मामला है हमने देखा है अच्छे से, रम्मत वगैरह भी हमने पढ़ी, नौटंकी भी हमने देखी है। तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए स्वांग, ठीक है। 47 क्वेश्चन नंबर 47 आ जाओ भाई। निम्न में से किसे भूदान और कूपदान कार्यक्रमों में उनकी सक्रिय भागीदारी के कारण भारत सरकार ने 1956 में पद्म विभूषण दिया था? 1956 में केवल एक राजस्थानी महिला जो थी उनको पद्म विभूषण मिला था, और वो कौन थी? जानकी देवी बजाज। ऑप्शन नंबर कौन सा है भाई? Option number A, Janaki Devi Bajaj को 1956 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, याद रखिएगा ही, है ना। इसका ऑप्शन नंबर होगा ए, बी सी डी नहीं होगा भैया ना। ये अंजना देवी चौधरी, रतन शास्त्री, ये भी मतलब राजस्थान की जो प्रमुख महत्वपूर्ण महिलाएं जब हम पढ़ते हैं स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर या प्रजामंडल आंदोलन के अंदर महिलाओं की भूमिका जब हम पढ़ते हैं तो इन सबको हम पढ़ते हैं, लेकिन इस वाले सवाल के अंदर जो है भूदान और ये कूपदान वाला जो मामला है इसमें कौन आएगा? जानकी देवी बजाज।
देखिएगा अब ये वाला सवाल है 48 वाला, इसमें थोड़ा सा सोचिएगा, समझिएगा इस सवाल को ना कि राजस्थान की बांका पट्टी किस समस्या से ग्रसित है। जो बांका पट्टी वाला इलाका है, अजमेर नागौर का जो इलाका है ना, वहाँ पे जहाँ पे खारे पानी की समस्या बहुत ज़्यादा, और वो खारा पानी किस कारण है, वो कारण जो है वो है फ्लोराइड। समस्या क्या है वहाँ की? समस्या फ्लोराइड है, सूखा अकाल समस्या नहीं है। चूना पत्थर वहाँ की ज़मीन में मिल रहा है वो उसकी समस्या नहीं है। समस्या क्या है कि वहाँ पर फ्लोराइड की अधिकता है पानी में, और इसीलिए बांका पट्टी नाम क्यों पड़ा बांका पट्टी, क्योंकि वो फ्लोराइड वाला पानी जब पिया लोगों ने तो उनकी जो कमर है वो झुक गई है पूरी तरीके से, कमर सीधी नहीं हो पा रही है। वो किस लिए नहीं हो पा रही है? क्योंकि पानी में फ्लोराइड ज़्यादा है। तो समस्या किसकी आ गई? फ्लोराइड की। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? बी। ठीक है, 49 पे आ जाओ भाई, क्वेश्चन नंबर 49, राजस्थान के किस जिले में जिप्सी फेरस मृदा मिलती है? किस जिले में मिलती है भाई जिप्सी फेरस मृदा का मृदा जो है कहाँ पर मिलती है? ये मिलती है बीकानेर के अंदर, है ना, ध्यान रखिएगा। जिप्सी फेरस जो है सबसे ज़्यादा जो है बीकानेर में प्राप्त होती है। जो मिट्टी का वर्गीकरण हम पढ़ते हैं, बहुत सारी मिट्टियाँ पढ़ते हैं ना, वर्टिसोल्स, एरिडोसोल्स, पता नहीं क्या क्या, कितने सारे तो नाम पढ़ते हैं, आपने तो सारी पढ़ी है। ये देखिए एक और क्वेश्चन जो है, थोड़ा सा ये इधर ही पढ़ना पड़ेगा। बूंदी स्थित रंगमहल, रंगमहल जो सुंदर भित्ति चित्रों से सुसज्जित है। देखो बूंदी चित्रकला का जो स्वर्ण काल है वो आ, इनका काल कहा जाता है। और बूंद जो छत, छत ये जो है छतराव छत्रसाल जो है, इनके काल में भित्ति चित्रों का स्वर्ण काल इनका काल जो है वो माना जाता है। बूंदी की जो हम भित्ति चित्रकारी वगैरह पढ़ते हैं, बावड़ियों का शहर भी उसको बोलते हैं, बहुत सारी सुंदर सुंदर बावड़ियाँ हैं, महल भी बहुत खूबसूरत हैं बूंदी में, है ना, ये तमाम चीज़ें हम देखते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा, जो रंग महल है वो किसके द्वारा बनवाया गया था? ये बनवाया गया था राव छत्रसाल के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट आगे चलिएगा, क्वेश्चन नंबर 43, 43 कहाँ गया, फिर से ऊपर चला गया, थोड़ा सा और इसको देखते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा इधर से देखना पड़ेगा। भारत के संविधान का कौन सा संविधान संशोधन, अच्छा ये वापस से आ गया, ये वाला पेज रिपीट हो रहा है थोड़ा सा, इसको वापस से करते हैं आगे। यहाँ तक हमने कर लिया 50 तक, 51 पे आ जाओ भैया ना। क्वेश्चन नंबर 51 क्या है? 51, हम्म थोड़ा सा और इसको लेते हैं। पृथ्वीराज की 12 खंभों की छतरी निम्नलिखित में से किस दुर्ग के अंदर जो है स्थित है? क्वेश्चन नंबर इक्यावन, इक्यावन नंबर जो है किला कौन से किले में है भाई? पृथ्वी, ये पृथ्वीराज कौन सा है? ये पृथ्वीराज चौहान नहीं है, पहले तो ये ध्यान रखना है ना, ये वो वाला पृथ्वीराज नहीं है। इसकी छतरी जो है ये कुंभलगढ़ दुर्ग में है ना, ये ध्यान रखना। ये वो वाला पृथ्वीराज है, उडाना राजकुमार वाला, बात करेंगे हिस्ट्री में जब बात करेंगे, है ना। नेक्स्ट देखिएगा, राजस्थानी मूल के प्रख्यात शास्त्रीय वादक राम नारायण तथा सुल्तान खां का संबंध जो है वो किससे है? ध्यान रखिएगा, राम नारायण और सुल्तान खां का संबंध किससे है भाई? ये इनका संबंध किससे है? सारंगी से, कमायचा से, तबले से या सितार से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ए, सारंगी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, राष्ट्रीय राजमार्गों से सवाल दे, मतलब कल से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई राजमार्गों में से सवाल नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, और फाइनली आ गया, है ना। क्लास ठीक चल रही है, लाइव एक बार कमेंट वमेंट करते रहो भाई, है ना, अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर वेयर करते रहो, कमेंट्स में आपके देख पा रहा हूँ एकदम अच्छे से, है ना। देखिए सवाल क्या था, सबसे छोटा जो है राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा आएगा, nine sixty six B, N H नौ सौ छियासठ बी जो है सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है लंबाई के हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54 पे आ जाओ भाई। क्वेश्चन नंबर 54, चौवन नंबर का जो सवाल है उसके ऊपर आ जाइए फटाफट से। भारत में कृषि आय की गणना की जाती है, कृषि आय की गणना कौन सी विधि से की जाती है? उत्तर ऑप्शन देखिएगा, आगत विधि, निर्गत विधि, वस्तु प्रवाह विधि, या फिर कौन सी विधि जो है जिससे गण, इस व्यय विधि जिससे गणना की जाती है, कौन सा आएगा सही उत्तर देखिएगा। कृषि आय, इसकी गणना करेंगे हम व्यय विधि से, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर 55 पे आ जाओ। राजस्थान में 20 सूत्री कार्यक्रम 2006 में निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु सम्मिलित नहीं है? जल्दी से बताओ क्या होगा, क्या करके क्या आए हो आप लोग, ये बताओ। कमेंट्स में भी बताते रहना कि आप कौन कौन सा उत्तर जो है करके आए हो। कमेंट्स में आपके लगातार जो है देख पा रहा हूँ, हाँ यहाँ पे मैं कमेंट आपके देख रहा हूँ कि कौन सा बिंदु सम्मिलित नहीं है, आपको बताना है वो। किसानों का सहयोग, श्रमिक कल्याण, शहरी सड़कें या गरीबी उन्मूलन, ये देखो इनमें से 2006 की बात कर रहे हैं, इसके अंदर जो है शहरी सड़कें जो है ये शामिल नहीं की गई थी, है ना। किसानों का सहयोग तो शामिल था, श्रमिक कल्याण भी था, गरीबी उन्मूलन भी था, लेकिन शहरी सड़कों का विकास या उनका जाल जो है उनका नया एक ढांचा तैयार करना वो इसमें शामिल नहीं था बीस सूत्री कार्यक्रम 2006 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 56, राजस्थान के उप मुख्यमंत्रियों के बारे में कौन सी जोड़ी जो है सुमेलित है? शिवचरण माथुर, टीकाराम पालीवाल, घनश्याम तिवाड़ी, सचिन पायलट। देखिए सचिन पायलट तो थे, ये नहीं थे, ये भी नहीं थे, है ना। कमला बेनीवाल और सचिन पायलट ये दोनों ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा वही कमला बेनीवाल और सचिन पायलट दोनों ही उप मुख्यमंत्री रहे हुए हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखिएगा अगला सवाल, थोड़ा सा ज्यादा ऊपर हो जाता है कभी कभी। चलिए, पूर्व पश्चिम गलियारा राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले से नहीं गुजरता है? जल्दी से बताओ भाई, थोड़ा सा फास्ट चलेंगे। कमेंट सेक्शन में कमेंट आ जाने चाहिए भाई, कमेंट लगातार करते रहो और थोड़ा सा शेयर वेयर भी करते रहो ताकि आप सबके कमेंट वगैरह मैं देखता रहूँ यहाँ पे और मजा आ जाएगा। पूर्व पश्चिम गलियारा जो है उसमें कौन सा राजस्थान में जिला शामिल नहीं है? देखो बारां, कोटा, बूंदी तीनों है, कौन सा शामिल नहीं है? झालावाड़ शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसके अंदर नहीं आएगा, ठीक है, यानी कि उत्तर इसका ऑप्शन नंबर सी ही आएगा।
नेक्स्ट देखिएगा, वर्तमान में राजस्थान विधानसभा की महिला एवं बाल कल्याण संबंधी समिति की अध्यक्ष कौन है? राजस्थान विधानसभा की महिला और बाल कल्याण जो समिति है उसकी अध्यक्ष कौन है, जल्दी से बताओ। शकुंतला रावत है या मंजू देवी है या शाफिया जुबैर है या अनीता बधेल है? क्या होगा उत्तर? ऑप्शन नंबर डी यानी कि अनीता बधेल जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अट्ठावन सवाल हो गए, मिलाते हुए चल रहे हो ना, जल्दी से बता दो एक बार। प्रामाणिक उत्तर कुंजी जो है आपके सामने है और मिलाते हुए चलें आराम से, कोई दिक्कत आने वाली है नहीं। 58 हो गए हैं, 59 वाले पे चलते हैं थोड़ा सा, ये थोड़ा सा ऊपर होने में थोड़ा सा समस्या का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ही आराम से इसको करना पड़ेगा। हाँ जी चलो कर लिया, फाइनली कर लिया। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए राजस्थान के छठे वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित अनुदान राशि के जिलेवार वितरण का जो है मिलान करें। ये थोड़ा सा जो है बहुत ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा डीप में सवाल पूछ लिया है ये वाला। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही उत्तर होगा, यानी कि सारे जो है एक दो तीन बिल्कुल ठीक है। जिला परिषद पाँच प्रतिशत, पंचायत समिति बीस प्रतिशत, ग्राम पंचायत पचहत्तर प्रतिशत, है ना। ये हालांकि इतना ज़्यादा डीप में भी नहीं है, नॉर्मली ये जानकारी जब हम पढ़ते हैं ये वाला सेगमेंट तो स्टार्टिंग में आ जाती है, लेकिन हो सकता है याद नहीं रही हो। बाकी ज़्यादातर मुझे लगता है कि आजकल तैयारी का स्तर इतना अच्छा हो गया है कि याद सबको रहती है ये वाली, है ना। चलो तो एक दो तीन वाला कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सवाल नंबर साठ पे आ जाओ भाई। सवाल नंबर साठ, अच्छा ये फिर से ऊपर चला गया, चलो भाई इसको थोड़ा सा नीचे लेके आते हैं। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 का उद्देश्य प्रशासन में पारदर्शिता और उत्तरदायित्व लाना है, ठीक है। पहला कथन पढ़ लिया। दूसरा, अरुणा राय ने उस आंदोलन का नेतृत्व किया जिसने सूचना के अधिकार अधिनियम के अधिनियमित होने का मार्ग प्रशस्त किया। देखिए ये दो सवाल हैं यहाँ पर, मतलब दो कथन है। तो अब पूछ रहा है कि कौन सा कथन सही है, ना तो एक सही ना गलत, एक सही है दूसरा सही है या दोनों सही है। देखिए दोनों ही कथन जो है सही है, उद्देश्य भी सही है और नेतृत्व भी किसने किया, अरुणा राय ने। तो दोनों ही जो कथन है राइट है। अब इसमें कौन सा उत्तर है जो दोनों कथनों को सही बताता है? ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि भाई दोनों ठीक है। चलो भाई मान लेते हैं दोनों ठीक है, ठीक है। चलिए 61 पे आ जाइए। राजस्थान राज्य सूचना आयोग सूचना नहीं देने पर अधिकतम कितनी राशि का जुर्माना आरोपित कर सकता है? मैक्सिमम कितनी राशि का जुर्माना लगा सकता है भाई? पंद्रह हजार, तीस हजार, पच्चीस हजार या बीस हजार? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मैक्सिमम जुर्माना जो है लगा सकते हैं, पेनल्टी लगा सकते हैं पच्चीस हजार रुपये। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सवाल नंबर बासठ पे आ जाओ भाई। टोंक जिले की जनकपुरा और कुशालपुरा खाने किस खनिज के लिए जानी जाती हैं? एक बार शेयर वेयर भी कर दो भाई, फटाफट से शेयर वेयर करते रहो, अपने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर भी शेयर करते रहो, है ना। जल्दी से बता दो क्या था सवाल। टोंक जिले की जनकपुरा और कुशालपुरा खाने किसके लिए जानी जाती है, कौन सी खनिज के लिए जानी जाती है? तो वो जो खनिज है वो कौन सा आ जाएगा? गार्नेट आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यानी कि गार्नेट। हाँ बिल्कुल, शिवा विद्यासर चूरू से बहुत बढ़िया, आपके उत्तर भी लगातार मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे। ऑप्शन नंबर सी यानी कि गार्नेट यहाँ पर सही उत्तर है। 62 ठीक है, 63 पे आ जाओ।
हाल ही में सितंबर 2022 को किस देश के प्रधानमंत्री ने राजस्थान का दौरा किया? देखो, राजस्थान का दौरा भी करते हैं प्रधानमंत्री, है ना, और किस देश के प्रधानमंत्री आए थे? ये सवाल जो है अभी हाल ही में जो ग्रेड टू या ग्रेड वन की एग्जाम हुई थी वहाँ, मतलब ग्रेड टू वाले एग्जाम में भी पूछा गया था। सोचो आप, सवाल रिपीट हो रहे हैं। मैं इसलिए तो बोल रहा हूँ, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप REET दे रहे हो, कुछ भी दे रहे हो, पुराने पेपर जो सॉल्व कर रहे हैं, जो सॉल्यूशन है उनका, वो ज़रूर से आप देखें। हाँ, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री आए थे ना, ध्यान है ना आपको? ठीक है, बहुत बढ़िया, उत्तर आपके बहुत सही आ रहे हैं। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी फोर क्वेश्चन नंबर चौंसठ, राजस्थान की किस चित्र शैली में नारियों को शिकार, देखो ये सवाल मैंने भी करवाया था भाई, है ना, ये सेम टू सेम सवाल था, किस चित्र शैली में नारियों को शिकार करते हुए दर्शाया गया है? तो एक ही थी कोटा वाली, कोटा के अंदर जो है स्त्रियों को भी शिकार करते हुए उनके चित्र बनाए गए, चित्रकला की जो शैली थी कोटा शैली, वहां पर, तो ये बड़ी अच्छी बात है। देखिए तो उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी कोटा। चौसठ हो गया। पैंसठ देखिए, मेवाड़ की पुकार इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध, इससे आसान सवाल क्या ही होगा भाई, बताओ जल्दी से। अब ये तो आपको ही बताना है, मेरे को नहीं लगता इससे आसान सवाल आपको कोई मतलब मिलेगा यहाँ पर, है ना। मेवाड़ पुकार का संबंध किससे है भाई, है ना, जल्दी से बता दो भाई किससे है मेवाड़ पुकार का संबंध। बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ज़्यादा आसान है ना। एक ही आंदोलन, मोतीलाल तेजावत, मुझे नहीं लगता कोई सोचने की ज़रूरत थी कुछ भी तरीके का यहाँ पर दिमाग में और दूसरा थॉट आ रहा था। हाँ ठीक है, बिल्कुल वो ठीक चल रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स पे आ जाओ भाई, पैंसठ हो गए अपने, छियासठ पे आ जाओ, भारतीय इतिहास, अच्छा थोड़ा सा फिर से ऊपर हो गए हैं, सिक्सटी सिक्स। चलिए, अच्छा भारतीय हरित क्रांति है क्या? भारतीय हरित क्रांति की शुरुआत किस विश्वविद्यालय से हुई थी? देखिए हरित क्रांति कहाँ से शुरू हो रही है, तो ये पंतनगर विश्वविद्यालय से हरित क्रांति की शुरुआत मानी जाती है, है ना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। किस भारतीय खिलाड़ी ने जर्मन ओपन बैडमिंटन 2022 प्रतियोगिता में रजत पदक, देखिएगा सिल्वर मेडल जो है किसने जीता भाई? लक्ष्य सेन, साइना नेहवाल, श्रीकांत किदम्बी या पीवी सिंधु? क्या होगा इसका सही उत्तर, है ना, इसका सही उत्तर क्या होगा? लक्ष्य सेन। लक्ष्य सेन ने जो है सिल्वर मेडल जीता था जर्मन ओपन बैडमिंटन 2022 में। ये करंट वाले सवाल तो भाई अलग ही रख लेना, काट पीट के लिख अलग कर लो या अलग से लिख लेना, क्योंकि एक महीने बाद जो REET वाला पेपर है या फिर सीईटी में जो ट्वेल्थ लेवल वाला पेपर है वहाँ पे हो सकता है दौरान हो जाए। अभी तक जो तीन पेपर जो हुए हैं सेकंड ग्रेड वाले, ग्रेड टू वाले जो हुए हैं जीके के पेपर, एक तो खैर वो मतलब जालौर वाली बस का अलग ही मामला था, तो दो पेपर तो वो देख लेना अच्छे से। और अभी ये चारों पेपर जो है इनमें जो भी करंट के सवाल हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनसे इर्द गिर्द सवाल बनेंगे, देखिए वो बनने की पूरी पूरी संभावना है ना, हालांकि बनेंगे तो राजस्थान वाले सेगमेंट से भी तो पूरा ही देखना है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर अड़सठ, ऐतिहासिक स्थल जाबालीपुर की, देखो ये तो मतलब क्या ही सवाल पूछ रहे हैं, ऐसे लग रहा है कि बस उनको दे दिया कि हाँ भाई ये बताओ ये बताओ ये बताओ। डेढ़ सौ में से लगभग पचास सवाल तो ऐसे हैं जो अगर कोई नहीं भी पढ़ के जा रहा है, राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए भैया ना, उसको पता है, मतलब अपने दादा परदादा से, पापा से या नाना से उसने कहानियाँ सुनी है बढ़िया आराम से रात को बैठ के आपने दादो कहानी सुनाया करते हो ना, और बढ़िया एकदम सारी चीज़ों को अगर वो ज्ञान है ना, अगर तैयारी भी नहीं करी कोई कंपटीशन की तो भी पचास साठ सवाल तो कठे कौन जा है ना, आया को पेपर बना रहे हैं सी टी आजकल, ठीक है। तो देखो, तो ऐतिहासिक स्थल जाबालीपुर का संबंध किससे है भाई? जालौर से है ना। नेक्स्ट देखिए, रबर का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? देखो सवाल नंबर उनहत्तर, रबर का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है भाई? रबर वाला कौन सा है जल्दी से बता दो भाई। <coughs> कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु या तेलंगाना, कौन सा है रबड़ का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला जो राज्य है वो कौन सा है? केरल हो जाएगा। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। सवाल नंबर नेक्स्ट, थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं, ज्यादा हो जाता है कभी कभी, ठीक है। चलिए ये देखो फिर से ज्यादा हो गया, समझता ही नहीं ये बात, हल्का सा इसको करते हैं। चलो अब आगे से, अब कथन छाटने हैं भाई, कौन सा असत्य है? शुष्क खेती पश्चिमी राजस्थान में प्रचलित है, क्या ये सही है क्या? बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पश्चिमी राजस्थान में पानी नहीं है तो शुष्क जो सही है। राजस्थान में झूमिंग खेती को वालरा कहते हैं, बिल्कुल ठीक है। राजस्थान में आर्द्र खेती ये भी ठीक है। जब तीनों ठीक है तो चौथा गलत होना ही है। राजस्थान को चौदह जलवायु खंडों में बांटा गया है, ये गलत है भैया ना, दस में ही बांटा गया है। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर इकहत्तर, थर्टी सेवेंटी वन सॉरी, और इसको क्या है, भागने की एक अलग ही बीमारी लग गई है थोड़ी सी, कोई बात नहीं। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में शिशु लिंगानुपात कितना ही ज़्यादा बेसिक वाला सवाल पूछा है, इससे बेसिक क्या ही पूछना था, केवल सीधा सीधा पूछ लिया शिशु लिंगानुपात, कुछ अलग से कुछ नहीं दिया, न्यूनतम अधिकतम कुछ नहीं दिया, कोई जिले नहीं पूछे आपसे, कोई आयु वर्ग नहीं पूछा, सीधा का सीधा पूछ रहा है भाई कि क्या था, सीधा सीधा बता दो। तो ट्रिपल एट तो ये तो सबको याद होगा ही है ना, आठ सौ अट्ठासी जो है सही होगा। हाँ भाई ठीक ठाक चल रही है ना, हाँ सारे क्वेश्चन आप नोट करते ले, निशान लगा लो भैया ना, एक अलग पेन से निशान लगा लो या गोला उसके ऊपर कर लो या कुछ भी एक ऐसी पहचान लगा लो क्वेश्चन के ऊपर। हाँ मैं देखता जा रहा हूँ आप सबको जो कमेंट वमेंट है आपके। हाँ बिल्कुल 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 ठीक है भाई। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। राजस्थान में राज्य पर्यटन सलाहकार समिति का अध्यक्ष कौन होता है? देखो मुख्यमंत्री साहब होते हैं तो ठीक है, गहलोत जी हैं कौन? राज्य पर्यटन सलाहकार समिति के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? गहलोत। देखो फिर से सवाल रिपीट हो रहा है, अगला सवाल फिर से देखो, श्रीलाल जोशी, श्रीलाल जोशी इनका संबंध किससे है? देखो फिर से सवाल रिपीट हो रहे हैं, ध्यान रखो। श्रीलाल जोशी, शाहपुरा, भीलवाड़ा, फड़ चित्रण, याद है ना आपको? ठीक है नेक्स्ट चलिए सवाल नंबर, अच्छा ये इधर से ही होगा, सेवेंटी फोर।
क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पे आ जाओ भाई, धीरे धीरे इसको करते हैं ताकि ये ज्यादा ऊपर ना हो। भारत के किन शहरों को 2021 tree cities of the world के रूप में मान्यता दी गई है? ऑप्शन नंबर है मुंबई और हैदराबाद, हैदराबाद और उदयपुर, पुणे और बेंगलुरु या तिरुवनंतपुरम और बेंगलुरु। क्या होगा भाई सही उत्तर क्या होगा जल्दी से बता दो भाई, है ना। 74 पे आ गए हम लोग। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मुंबई और हैदराबाद इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए 75 पे आधे सवाल लगभग हम कर चुके हैं, 75 पे आते ही यानी 50% मामला क्लियर हो जाएगा। कौन सा संवैधानिक संशोधन ईडब्ल्यूएस आरक्षण से संबंधित है? ईडब्ल्यूएस यानी जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उनको जो रिजर्वेशन मिला है उससे संबंधित जो है कौन सा संवैधानिक संशोधन है? तो ये इंपॉर्टेंट है भाई, वन जीरो थ्री एक सौ तीनवा संविधान संशोधन जो है ईडब्ल्यूएस के रिजर्वेशन से संबंधित है, जो टेन परसेंट ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन है उससे रिलेटेड ये संशोधन है, ठीक है। नेक्स्ट, वो देखो बहुत बढ़िया सवाल, क्या बात है। देखो ये सवाल सारे ऐसे के ऐसे आ रहे हैं जो ऐसे की ऐसे हमने पढ़े थे। भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक कौन है? बहुत ही शानदार सवाल, लेकिन बहुत आसान क्योंकि चार पांच बार इसको हम पढ़ चुके हैं, पढ़ा भी चुके हैं, है ना। गौरीशंकर हीराचंद ओझा बिल्कुल ठीक है, और कहीं जाना ही नहीं है, ऑप्शन में जाना ही नहीं है भाई, देखना ही नहीं ऑप्शन को, क्यों जाना है। 77 निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी में बहती है? रिफ्ट घाटी बताओ जल्दी से, रिफ्ट घाटी में बहने वाली नदी कौन सी? गोदावरी, सतलुज, नर्मदा या फिर गंगा? कौन सा इसका सही उत्तर होगा? इसका सही उत्तर होगा नर्मदा। रिफ्ट घाटी में बहने वाली जो नदी है कौन सी? नर्मदा। 77 हो गया, 78 पे आ जाओ भाई। मक्का राजस्थान की किस जनजाति का मुख्य भोजन है? देखो मक्का को किससे जोड़ दिया है? जनजाति से जोड़ दिया है ना। सोचो किस चीज को किससे, ज्योग्राफी को किससे जोड़ रहा है, किसी चीज को कहीं से भी जोड़ा जा सकता है। तो मक्का से भी क्या सोचा होगा क्या कि मक्का को भी जनजाति से जोड़ देंगे, है ना, कि हाँ भाई मतलब ज्योग्राफी का सवाल है, कल्चर से पूछ लिया और मिक्स कर दिया। अब इसको क्या कहोगे आप, कल्चर का सवाल है या राजस्थान ज्योग्राफी का सवाल है या एग्रीकल्चर वाला सवाल है, क्या ही कह सकते हो ना। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, भीलों की जो है मुख्य भोजन में जो है मक्का शामिल है। क्लियर है? ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है, बहुत बढ़िया। 79 में आ जाओ भाई। कलाओं के प्रोत्साहन के लिए अठारह सौ सत्तावन में महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स, फिर से रिपीट हो रहा है सवाल, रिपीट हो रहा है। कल के पेपर में भी ये सवाल था, कल शाम वाले में, और आज भी ये सवाल है, सेम टू सेम वही महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स, वही सेम टू सेम सवाल, कोई अंतर ही नहीं है। मतलब कुछ एक सवाल तो कल वाले पेपर से भी अगर किसी ने कल का भी देखा होगा तो दो चार तो वहां से भी सही हो रहे होंगे ना। तो ये बिल्कुल राम सिंह सेकंड जो थे इन्होंने की थी Maharaja school of arts and crafts की स्थापना, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर 80, सवाल नंबर अस्सी पे आ जाओ भैया ना। कौन मौद्रिक नीति को लागू करने के लिए नोडल एजेंसी है? मौद्रिक नीति के लिए जो नोडल एजेंसी है वो कौन सी है भाई? देखो, मौद्रिक नीति जो है करेंसी के लिए केवल और केवल आरबीआई ही जारी कर सकता है और किसी को कोई अधिकार नहीं है। स्पेशली जो है स्टेट बैंक और यूनियन बैंक, इनको तो कोई मतलब ये तो फजीती वाली बात होगी, इनके लिए इनको ऑप्शन में शामिल करना इनके लिए बहुत बड़ी बात है। सम्मान दे दिया एसबीआई को और यूनियन बैंक को हमने कितना सम्मानित कर दिया कि हम मौद्रिक नीति वाले सवाल में इनको ऐसे ऑप्शन रख रहे हैं, तो ये इनके लिए बहुत है भाई, है ना, ये बहुत इनके लिए ये बहुत बड़ी बात है। खैर सवाल हो गया, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है ओनली थ्री आ जाएगा इसके अंदर, सवाल नंबर अस्सी वाला, ठीक है। अभी बीच बीच में शेयर वेयर भी करते रहो भैया ना, थोड़ा सा शेयर करते रहो। इक्यासी ये भग जाता है फिर से, इसको लेके आते हैं, लाइन पे लाना पड़ेगा। 81 आ गया ना, ठीक है। हाँ शेयर वेयर करते रहो भाई, बीच बीच में ऐसे शेयर करोगे तो मामला थोड़ा अच्छा रहेगा, समझ में भी आएगा और मज़ा भी आएगा। तो 81 पे आ जाओ फटाफट से, क्या होगा 81 वाला? हाँ 81 में जल्दी से बताओ क्या होगा, 81 का उत्तर क्या होगा। सवाल क्या है भाई? भारत की प्रथम सिंचाई परियोजना जिसमें छिड़काव सिंचाई या फव्वारा, ये तो देखो ये पहले ये ये सवाल पहले पूछे जाते थे। ये वाला जो सवाल है ना, ये सवाल जो है आरपीएससी 2010 से लेकर के और 2000 लगभग 16 तक या 18 तक खूब पूछा है ये सवाल, खूब। उसके बाद चार तीन चार साल लगभग बंद ही हो गया पूछना, और फिर से आज इसका नंबर आ गया, तो ये बड़ी अच्छी बात है। देखो नर्मदा नहर परियोजना जो है ये सवाल फिर से आ गया, तो अच्छा सवाल है, हालांकि पुराना है तो आप डेफिनेटली याद तो रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, अरावली पर्वतमाला के संबंध में जो है कौन सा कथन जो है सत्य कथन है, ये पूछ रहा है कौन सा सही है। तो अरावली को तो हम इतना डिटेल में पढ़ते हैं भाई, एक पूरा दिन अरावली को पढ़ने में लग जाता है अगर पढ़ते हैं तो ढंग से, है ना। उसकी चोटियाँ तीन हिस्से, उत्तरी अरावली, मध्य अरावली, दक्षिणी अरावली, अलग अलग तरीके से चोटियाँ पढ़ते हैं एक साथ जो है कॉमन जो उसकी चोटियाँ हैं उनका क्रम पढ़ते हैं, कहाँ पर क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, बारिश से इसका क्या कनेक्शन है, कौन कौन से दर्रे यहाँ से निकलते हैं, कौन कौन से नेशनल हाईवेज़ यहाँ से निकलते हैं, कौन कौन सी नदियाँ जो हैं यहाँ से निकलती हैं, है ना, कौन सी झीलें जो हैं इधर हैं, कौन से जो दुर्ग हैं वो अरावली के किसी पहाड़ पे बने हुए हैं, तमाम चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें। अरावली कोई अपने आप में बहुत बड़ा एक विशाल टॉपिक है। अरावली केवल ज्योग्राफी का टॉपिक थोड़ी है, अरावली कल्चर का भी टॉपिक है, हमारे आर्ट एंड कल्चर का भी है, हिस्ट्री का भी एक अच्छा टॉपिक है, है ना। तो देखिएगा अरावली के संबंध में कौन से कथन जो है सत्य हैं। कैम्ब्रियन काल में हुआ था, ध्यान रखिएगा। ये जो कैम्ब्रियन काल है ना, ये नहीं आएगा इसके अंदर, प्री कैम्ब्रियन काल आएगा भैया ना, ये ध्यान रखिएगा, प्री कैम्ब्रियन काल, ये तो ध्यान है ना आपको। तो पहला उत्तर तो इसका नहीं आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक नहीं आएगा, ठीक है। और दूसरा जो है वर्तमान में अवशिष्ट पर्वत के रूप में बिल्कुल ठीक है भाई, आग्नेय चट्टानों से निर्मित है, ये भी ठीक है, दूसरा और तीसरा भी ठीक है। और आ, अच्छा तीसरा अग्नि चट्टानों से नहीं है भाई, ये नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर सी दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व दिशा की ओर ये विस्तृत है, ये ठीक है। तो दो और चार जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दो और चार किधर है भाई? ऑप्शन नंबर ए देख लो भाई ना, ये दो और चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? ये थोड़े से ना ऐसे सवाल है, इनमें थोड़ा सा ध्यान से इनको पढ़ना पड़ता है। हालांकि हमने कितनी बार अरावली पढ़ाई, आप सबको ध्यान ही है। नेक्स्ट देखिए, मौलवी लियाकत अली जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 83 वाला सवाल है, आ जाओ वही फटाफट से। इंडियन रेफरेंस में जब हम पढ़ते हैं ना 1857 का रिवोल्ट, तो बहुत सारी एक लिस्ट आती है पूरी कि फलानी जगह कौन नेतृत्व करता था, इस जगह किसने किया, इस जगह किसने किया। तो मौलवी लियाकत अली का संबंध किससे था? इलाहाबाद से था। ध्यान है ना आपको, इतिहास में पढ़ते हैं सारी चीज़ें। ठीक है, सही चल रहा है मामला, कोई दिक्कत नहीं। सारे क्वेश्चन नोट करते जा रहे हो ना, बताओ फटाफट से बताते चलो भाई, है ना। कमेंट वगैरह मैं लगातार देख पा रहा हूँ आपके, देखता चल भी रहा हूँ, मज़ा आ रहा है कमेंट वगैरह देखने में। हाँ ठीक है, बिल्कुल। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? ऑप्शन नंबर बी जो है इलाहाबाद, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ, राजस्थान के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? देखो भाई, इससे सवाल आसान जो है वो क्या ही हो सकता है। सवाल नंबर 84 पे आ जाओ, राजस्थान के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? प्रताप कृष्ण लोहरा, पी के लोहरा है ना, ठीक है, ये भी पी के भी आप याद रख सकते हो। नहीं वैसे पी के नहीं याद रखना है, हाँ पानी वानी पी के याद रखना वो अलग चीज़ है। चलो भाई, पर इनका नाम जो है वो जो है जो है, अब पी के लोहरा है तो बिना पी लोहरा तो कैसे ही बता सकते हैं। अब देखो भाई, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए। नाना साहब, बहादुर शाह जफर, लक्ष्मी बाई और तात्या टोपे, ये जो है इसको थोड़ा सा देखना है हमें। तो देखो, नाना साहब नेपाल भाग गए थे, नेपाल चले गए थे, ठीक है। लक्ष्मीबाई, इनके साथ युद्ध हुआ था, तात्या टोपे को पकड़ लिया गया था, है ना। <clears throat> सॉरी, बहादुर शाह जफर को पकड़ लिया गया था और मौत के घाट उतार दिया गया था, और तात्या टोपे जो है इनको रंगून निर्वासित कर दिया गया था। एक बार मिला लो इसमें से कौन सा सही है, ऑप्शन देख लो एक बार कौन सा सही है। चार, ए के में चार, बी के में दो, हाँ कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी, हाँ ठीक है भाई, ये वाला ही सही है ना। नेक्स्ट देखिए, सवाल नंबर छियासी, शिवरात्रि पशु मेला। रे ये सवाल सुबह वाले पेपर में भी था, आज जो सुबह वाला जो पेपर था फर्स्ट पारी वाला, उसमें भी ये था, उसमें अलग तरीके से था। उसमें सुमेलित करने वाले में पूछा था कि कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है, और उसमें दे रखा था शिवरात्रि पशु मेले के आगे सवाई माधोपुर उत्तर दे रखा था, जो कि गलत था, उसी को वही उत्तर था इसका। ये करौली में लगता है, ये तो ध्यान है ना आपको। तो इसका सही उत्तर देखो वापस से, पहली आज की पहली शिफ्ट का जो सवाल है वही सेकंड शिफ्ट में इतने सारे सवाल रिपीट हो रहे हैं, क्योंकि 600 सवाल है, बहुत सारे टकराएंगे ना, 10-10 20-20 सवाल तो ऐसे हैं जो हर एक पेपर में कॉमन ही आ रहे हैं लगभग। तो मुझे लगता है कि हाँ नब्बे बैठ रहे हैं, बहुत बढ़िया, नब्बे अच्छे बैठ रहे हैं भैया ना, और थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो सौ से ऊपर भी बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स के बैठेंगे, आराम से बैठेंगे ना। नेगेटिव तो थी नहीं तो पूरे फोड़ के आए हो ना ढंग से, एकदम बढ़िया, पेपर खाली नहीं दिखना चाहिए था, ऐसे पूरा गोले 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 गोले। हाँ बिल्कुल पूरे डेढ़ सौ की डेढ़ सौ एकदम नीली हो जानी चाहिए वो हमारी शीट पूरी की पूरी। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट देखो, पिचासी का हो गया, छियासी का भी हो गया, सत्यासी का सवाल पढ़ो भाई। कौन सा युग्म जो है असंगत है, असंगत युग्म कौन सा है, जल्दी से बताओ। तेजाजी पर्वतसर नागौर बिल्कुल ठीक है, देवनारायण जी जो है आसीन भीलवाड़ा ये भी ठीक है, तल्लीनाथ जी कतरिया सर थोड़ी ना होगा, ये ध्यान है ना आपको। बाबूजी कोलूमंड गांव बिल्कुल ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी गलत है, और गलत है तभी सही होगा। ठीक है, राजस्थान के निम्नलिखित जिलों को उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करें। उत्तर से दक्षिण की ओर, ये देखो ये सवाल वही कर सकता है जिसके दिमाग में मैप क्लियर है। राजस्थान का मैप जिसको क्लियर है उसके लिए ये सवाल कुछ भी नहीं है ना, कुछ भी नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, उत्तर से दक्षिण व्यवस्थित करना है। सबसे पहला कौन सा आएगा? अब देखो यहाँ पे पहले तो ऊपर ही ऊपर तो गंगानगर हनुमानगढ़ में से कोई एक है तो वो आ ही जाएगा भैया ना। उसके बाद गंगानगर के नीचे कौन है? जालोर है, जोधपुर है, बीकानेर है। बीकानेर आएगा ना, बिल्कुल पास में ही है, थोड़ा सा नीचे। अब बीकानेर के जस्ट नीचे कौन आएगा? पहले जोधपुर आएगा या पहले जालोर आएगा? भाई जोधपुर आएगा पहले ना, जोधपुर के नीचे फिर क्या है? जालोर है। तो पहले नंबर पे ये आएगा, दूसरे पे बीकानेर, तीसरे पे जोधपुर और चौथे पे जो है जालोर। यानी कि ऑप्शन कैसे हो जाएंगे? एक, चार, तीन और दो। कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, चार, तीन, दो, ये आया, सी आ गया इसका, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, है ना। चलो भाई 88 हो गया, 89 पे आ जाओ, 89 पे आ जाओ जल्दी से। 89 कहाँ भग गया, कहीं जा रहा है, रुक जा भाई। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में स्टेपी जलवायु जो है पाई जाती है? स्टेपी जलवायु कहाँ कहाँ पाई जाती है? बाड़मेर में पाई जाती है, जोधपुर में भी पाई जाती है और जालौर में भी। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही हो जाएगा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संबंध में घटनाओं का कालक्रम जो है वो बताइए भाई, ये बड़ा अच्छा सवाल है, ऐसा सवाल बनता है, है ना। देखो भाई बंगाल विभाजन ये तो पता ही है आपको, लॉर्ड कर्जन, ये आज सुबह भी आया था। बंगाल विभाजन का जो सवाल है वो आज सुबह भी पूछा गया था, ध्यान रखिएगा, है ना। तो इसमें बंगाल विभाजन, लखनऊ समझौता, कांग्रेस का सूरत विभाजन, इनमें से कौन सा जो क्रम है वो सही है ये आपको बताना है। सवाल नंबर जो है नब्बे। तो देखो ये ये हो गया था 1905 में <clears throat> बंगाल विभाजन, फिर एक आएगा 1907 में कांग्रेस का जो विभाजन है, और लखनऊ समझौता है वो 1916 में। तो अब इनका क्रम आप देख लो, मिला लो कौन सा इनका क्रम है। बंगाल विभाजन, सूरत विभाजन, लखनऊ समझौता, ऑप्शन नंबर सी जो है नब्बे का जो सवाल है ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा, है ना। सवाल नंबर इक्यानवे पे आ जाओ भाई, इक्यानवे नाइन्टी वन पे आ जाओ, है ना।
इसको हटा देते हैं। चल भाई, हो गया आपका काम तमाम। ये तो बहुत आसान सा था, मतलब कई बार टिपिकल भी आ जाते हैं। देखो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है भाई, चार दे रखे, फूलडोल चैत्र कृष्ण प्रतिपदा, गणगौर चैत्र शुक्ल तृतीया, ऊब छठ जो है भाद्रपद कृष्ण पक्ष षष्ठी, या घुड़ला जो है श्रावण शुक्ल तृतीया। कौन सा गलत है ये बताओ भाई, घुड़ला वाला गलत है ना, फूलडोल वगैरह गणगौर वगैरह ये सब हमने पढ़े हैं, सब सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही है, मतलब उत्तर सही है, इसके आगे जो तिथि है वो गलत है। नेक्स्ट देखिएगा, सवाल नंबर इक्यानवे कर लिया क्या हमने, चला गया ना, हाँ ठीक है कर लिया, ओके। बानवे पे आ जाओ भाई फटाफट से, सही था बानवे पूरा ही कवर कर लिया था इन्होंने। राजस्थान सरकार द्वारा घोषित जैट्रोपा बीज का समर्थन मूल्य, जैट्रोपा देखो जैट्रोपा पढ़ा है ना हमने, जैट्रोपा का समर्थन मूल्य क्या है भाई जल्दी से बता दो भाई, जैट्रोपा का समर्थन मूल्य क्या है जल्दी से बताइए। हाँ जल्दी से फटाफट से बताओ एक बार भाई, जैट्रोपा का समर्थन मूल्य क्या है। ये है इसका समर्थन मूल्य बारह रुपए प्रति किलोग्राम। जैट्रोपा का जो समर्थन मूल्य है कितना है, बारह रुपए प्रति किलोग्राम है। नेक्स्ट देखिएगा, अब आ गया ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी। मेघालय पठार का सर्वोच्च बिंदु कौन सा है भैया ना, गारो, जयंतिया, शिलोंग या मिकिर की पहाड़ियां, कौन सा उत्तर जो है वो सही होगा ये बताओ जल्दी से भाई। शिलोंग की पहाड़ियां जो है ये सही होगा भाई, है ना। मेघालय पठार का जो सर्वोच्च बिंदु है वो है शिलोंग की पहाड़ियां, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही उत्तर है। अब देखो अगला सवाल बड़ा अच्छा सा सवाल है, बहुत ही मतलब प्यारा सा ही सवाल है, क्या ही बताएं इस सवाल के बारे में। और सर्दी में तो इस सवाल का नाम सुनते भी और भी अच्छा लगता है कि राजस्थान में जो है वेजिटेबल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ पर है, सब्जी उत्कृष्टता केंद्र कहाँ है भाई, सब्जी उत्कृष्टता केंद्र तो ये कहाँ पर है, ये है बूंदी में भाई, याद रखिएगा, है ना। सब्जी खाने का मन तो नहीं कर गया, पेपर दे के आए हो, भूख भूख लग रही है अच्छे से, घर जाके मस्त बढ़िया मम्मी ने मस्त खाना बनाया होगा। हालांकि कई लेट पहुंचेंगे लेकिन कोई बात नहीं, जहां भी आप पहुंचेंगे जब भी पहुंचेंगे बढ़िया, घर के भोजन से अच्छा इस दुनिया में कुछ नहीं है ना, वो जब रोज़ मिल जाता है आपको तो फिर उस, उससे अच्छा कुछ भी नहीं है, है ना। द्वितीय पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसके द्वारा बनाई गई थी, पीसी महालनोबिस, वी के आर राव, सी एन वकील या बी एन गाडगिल। क्या होगा उत्तर भाई? पीसी महालनोबिस के द्वारा ही बनाई गई थी। दू-, जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी उसका जो पूरा खाका था, जो पूरा ढांचा था, महालनोबिस, अ, सर जो थे उनके द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर 96, थोड़ा ज़्यादा ऊपर चला गया है, खींच के लाते हैं। लैंगिक समानता और महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने भारत का पहला महिला बैंक यानी कि भारतीय महिला बैंक लिमिटेड नाम से स्थापित किया। इसे किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? 2013 में लॉन्च किया गया था भाई इसको, है ना। चार ऑप्शन दे रखे हैं, 12, 13, 17, 99, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही उत्तर है। भारतीय महिला बैंक लिमिटेड कब किया गया था? 2013 में। नेक्स्ट देखिएगा, <clears throat> भारत में रक्षा क्षेत्र में स्वचालित मार्ग से विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की सीमा को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया? रक्षा क्षेत्र में एफडीआई कितना हो गया भाई? सीधा सीधा सवाल यही पूछ रहे हैं कि डिफेंस में एफडीआई कितना कर दिया है, पहले कितना था अब कितना हो गया, अभी हो गया 74 है ना। तो चौहत्तर प्रतिशत कर दिया गया है डिफेंस के अंदर जो है एफडीआई जो है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है 74 परसेंट कर दिया गया है। करंट वाले सवाल वास्तव में बड़े अच्छे आ रहे हैं, मतलब आसान सवाल नहीं आ रहे हैं, काफ़ी अच्छे सवाल आ रहे हैं, बहुत सही आ रहे हैं। अगर आपने अच्छे से पढ़ा तो डेफिनेटली इन सवालों को करने में आपको मज़ा आया होगा ना। ये सवाल आपको औरों से आगे लेकर के जाएंगे। बाकी बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो सबके सही हैं, उनसे कुछ नहीं होगा, हाँ वो गलत नहीं हो आपके बस, जो सबके सही है। कई बार ऐसा होता है कि ये सबका सही है मेरा गलत है, तो वहाँ फिर मामला थोड़ा सा रिवर्स में चला जाता है, तो वो नहीं होना चाहिए ना। थोड़ा सा जो सबके सही है वो तो सही हो, जो औरों के गलत है वो हमारे सही आ रहे हैं, तो फिर हम थोड़ा सा एक स्टेप ऊपर जो है खुद को लेके जाने में मतलब ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा सा अच्छा फील हो रहा है। 98 पे आ जाओ भाई, 98 पे आ जाइए। अलवर के किस शासक के समय नीमू चाणा, देखो सवाल बहुत आसान है, पूछ वही रहा है ले दे के, लेकिन बस इसका जो है मोटो चेंज कर दिया कि अब ये नहीं पूछ रहा कि आपसे डेट क्या है और मरा कौन था, ऐसा ऐसा कुछ नहीं पूछा। हालांकि इसमें तो बहुत सारे लोग मारे गए थे और ये मतलब इसको जलियांवाला बाग से भी विभत्स बताया गया है, लेकिन इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, महाराणा जय सिंह इसका सही उत्तर हो जाएगा ना। ऑप्शन नंबर बी जो है, जो भी आप करके आएंगे मिला मिला लीजिएगा एक बार। अलवर के महाराजा जय सिंह के काल में जो है ये <coughs> पूरा घटनाक्रम जो है ये हुआ था, तो थोड़ा सा याद रखिएगा भैया ना। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर निन्यानवे, और एक आधा सवाल कर लेते हैं, उसके बाद सर आपके पास आने ही वाले हैं। जस्ट राजस्थान की किस रियासत और विशेष रूप से कौन से शासक ने ब्लू पॉटरी को संरक्षण दिया था? ऑप्शन आपके सामने देखो, जयपुर के हैं दो और दो हैं मेवाड़ के। सवाई प्रताप सिंह, सवाई राम सिंह, महाराणा फतेह सिंह या महाराणा सज्जन सिंह, क्या होगा इसका सही उत्तर? राम सिंह सेकंड जो थे उनके टाइम की जो है ब्लू पॉटरी ये प्रसिद्ध है, उन्होंने शुरुआत करवाई थी। और जयपुर वाले ही हैं तो आपको सबको ध्यान है, ब्लू पॉटरी जयपुर की ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। और सवाल नंबर सौ पे आ जाओ भाई, सेंचुरी मार दी हमने एक बार, मज़ा आ जाना चाहिए आपको। डेढ़ सौ में से सौ सवाल पे पहुंच गए हैं, गला भी थोड़ा थोड़ा आपको लग रहा होगा थोड़ा सा फर्क यहाँ पर, हाँ लेकिन सौवा सवाल देख लो भाई फटाफट से। भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस आईआईटी संस्थान के साथ स्वदेशी हाइपरलूप सिस्टम विकसित करने की घोषणा करी है? जल्दी से बता दो भाई। आईआईटी चेन्नई यानी कि मद्रास जो है उसके साथ ही हाइपरलूप बनाने का जो प्रोजेक्ट है ये साइन अप हुआ है पूरा का पूरा, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो ध्यान रखिएगा पूरा, ठीक है, क्लियर है। चलो भाई सौ सवाल अपने हो गए हैं और एक बार फिर से स्वागत है सर का। आ जाओ सर, जल्दी से आ जाइए सर, बच्चे बड़े इंतजार कर रहे हैं। और ये पूरा का पूरा मामला जो है यहाँ सौ तक हम कर चुके हैं। <coughs>
चलिए सरकार, बहुत हंड्रेड तक आपका हो गया सर, तो ये वन एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार भी करवा दीजिए।
जी। अच्छा चलिए ठीक है, एक सौ एक में आते हैं सबसे पहले, सवाल नंबर एक सौ एक। चलो दो तीन सवाल और कर लेते हैं।
यहाँ से देखिएगा थोड़ा सा। प्राथमिक तौर पर एकल बस संरचना यानी कि सिंगल बस स्ट्रक्चर जो है, ये देखिएगा सिंगल बस स्ट्रक्चर जो है ये कौन से प्रकार के कंप्यूटर्स में जो है पाई जाती है, तो ये मिनी और माइक्रो कंप्यूटर में पाई जाती है भाई, ये ध्यान रखिएगा। 101 के अंदर कंप्यूटर वाले भी बेसिक ही सवाल पूछ रहे हैं, ज़्यादा अच्छे वाले सवाल नहीं पूछ रहे हैं कि भाई कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा गहराई से आपको ज्ञान होना चाहिए। कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है, एफ प्रॉट, एम कैफे या एन ए वी या फेडोरा, कौन सा नहीं है भाई? सवाल ये है कि कौन सा जो है एंटीवायरस नहीं है इनमें से, तो फेडोरा जो है ये एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है, बाकी सभी एंटीवायरस है। और एम कैफे और ये एफ प्रॉट ये तो अभी बड़े मतलब ट्रेंडिंग में आपने सुना भी होगा, ये तो इनके ऐड वगैरह भी आते रहते हैं यूट्यूब वगैरह पे, बहुत सारी चीज़ें जब हम देखते हैं तो इनके एंटीवायरस के ऐड वगैरह आते रहते हैं, है ना। सवाल नंबर 103 पे आ जाओ भाई फटाफट से। निम्नलिखित में से कौन सा एक sound file format, sound file format कौन सा है भाई? साउंड फाइल के भी फॉर्मेट होते हैं ना, जैसे फोटो के फॉर्मेट होते हैं जेपीजी वगैरह, उस तरीके से साउंड के भी होते हैं, है ना। तो साउंड के जो फॉर्मेट है कौन सा नहीं है, एलओजी भी है, डीएटी भी है, डीआरवी भी है, डब्ल्यू ए वी जो फाइल्स है ये फॉर्मेट, अच्छा सॉरी कौन सा है ये वाला जो है डब्ल्यू ए वी फाइल्स, इसका फॉर्मेट है, ध्यान रखिएगा, है ना। साउंड का फॉर्मेट जैसे जेपीजी वगैरह आते हैं ना फोटो के अंदर, उस तरीके से। बाकी कंप्यूटर वाला आपको ज़्यादा अच्छे से आइडिया होगा इस चीज़ का, कंप्यूटर का सेगमेंट आपने ज़्यादा अच्छे से पढ़ा होगा। इतिहास, कला और संस्कृति वाले लोग कंप्यूटर से थोड़ा सा दूरी मेंटेन करके ही रहते हैं, हालांकि पास भी जाते हैं लेकिन समझ में कम आती है चीज़ें। ये देखो कौन सा एक अनुचित युग्म है, page printers, laser printers, 132 column printers, inkjet printers, line printers, drum printers या इम्पैक्ट प्रिंटर्स या डेजी व्हील प्रिंटर्स। देखो भाई इसका जो आंसर है वो क्या है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका उत्तर है। तो बाकी आप देख लीजिएगा 104 का जो सवाल है ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट 105 से जो है अभी स्वागत है सर आपका, और पूरा का पूरा सर आपको करवा देंगे अभी, बने रहिएगा भाई, है ना, क्लास में लगातार बने रहिएगा। ये लीजिए सर,
धन्यवाद सर। अब हम बात करेंगे अपने <clears throat> हिंदी और इंग्लिश को लेकर, दोनों लैंग्वेज की बात हम करने वाले हैं। सर इसका वो कहाँ है?
एक सेकंड इसको सेट कर दूँ, ठीक है, इसके यहाँ
चलिए
से
ठीक है सर, अभी हमेशा ही अपने को ऐसे करना पड़ेगा। चलिए सर, बहुत बढ़िया बात है। तो यहाँ से वन थ्री वन से हम बात करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ एक बार आप जल्दी से आ जाए। सबसे पहले मैं आपको हिंदी के क्वेश्चन करवा देता हूँ, इसके बाद आपको मैं इंग्लिश के क्वेश्चन करवा दूंगा। किसके करवा दूंगा? इंग्लिश के करवा दूंगा भाई। बात समझ में आ गई यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए, अब हम बात करते हैं किसको लेकर, अब हम बात करते हैं वन टू फोर हो गया आपका, यहाँ पर वन थ्री वन हो गया, ठीक है। तो ये लीजिए भाई, यहाँ से क्वेश्चन कहाँ है रे? बहुत बढ़िया, ये तो विज्ञान पढ़ रही है तो इसका मतलब ये 130 है। अब यहाँ से बात करते हैं अपन, ये पैसेज आ गया क्या?
चलो जी चलो, तो यहाँ पर अपने पास पहला क्वेश्चन निकल के आया है। थोड़ा रुको यार, तुम बड़ी जल्दबाजी में हो। हाँ जी, हम्म, ये लो। तो समास का पहला क्वेश्चन है, समास विग्रह की दृष्टि से असंगत विकल्प को चुनिए। प्रदीप सर नहीं है, उनकी जगह हमें उन्होंने की सेंड कर दी है, बता देता हूं मैं। तो इसका करेक्ट आंसर है बेटा मंदोदरी। वह जिसका उदर मंद है, वह जिसका उदर मंद है उसे कहते हैं मंदोदरी। इसके बाद लिखा हुआ है निम्न में से किस शब्द का संधि विच्छेद असंगत है। उन्होंने कहा ज्योतिष चक्र, ज्योति प्लस चक्र, ये इसका आंसर होगा। तो जिसने भी ये ज्योति प्लस चक्र है ना, तो उसका करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चे। इसके बाद यहां से देखिए वन थ्री थ्री यानी डबल थ्री, निम्न में से कौन सी कार्यालयी पत्र की विशेषता नहीं है। कार्यालयी पत्र के लिए वन थ्री थ्री में आया अपने पास बी आंसर। पत्र सामासिक व अलंकारिक होने चाहिए, ये है बेटा। इसके बाद यहां से देखिए असंगत विकल्प को चुनिए। तो यहां पे लिखा हुआ है प्रागैतिहासिक पार्क उपसर्ग एवं इक प्रत्यय से बना शब्द है। तो वन थ्री फोर में आंसर आया बेटा सोकुमार्य। ये तो बोलने में खतरनाक है भाई, सी ऑप्शन है भाई, कर लेना सोकुमार्य, दो उपसर्गों से निर्मित होता है ये। अशुद्ध शब्द समूह के विकल्प का चयन कीजिए। तो वन थ्री फाइव में अपने पास आंसर की में क्वेश्चन है ये, तदोपरांत निराभिमान अभिप्सा आर्जवता, ये है बच्चे। इसके बाद यहां पर देखते हैं हम आगे, यहां पर राजा सेवक को कंबल देता है, उक्त वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? सेवक को, कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को, को तो कर्म कारक होना चाहिए भाई मेरे ख्याल से। तो थोड़ा थोड़ा बचपन की बातें याद आ गई। सही आंसर है भाई, एक क्वेश्चन तो अपना भी सही गया। फिर यहां पर करते हैं हम आगे की कहानी। आगे लिखा हुआ है सबसे अलग स्थित उक्त अर्थ की बोधक लोकोक्ति है। सबसे अलग स्थित है, इसको तो मैं बताऊंगा। तीन लोक से मथुरा न्यारी, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, बालू से तेल नहीं निकलता, तू डाल डाल में पात पात, तू डाल डाल में पात पात बस की नहीं है। तीन लोक से मथुरा न्यारी, सही आंसर है बेटा, तीन लोक से मथुरा न्यारी, यानी मथुरा अपने आप में एक है, तीन लोकों की यात्रा कर लो या मथुरा की कर लो। इसके बाद यहां अगर मथुरा की, बिल्कुल सही बात है, मथुरा न्यारी, ये बात समझ में आ गई होगी आपको, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा कंटेम्प्ट के लिए प्रयुक्त परिभाषिक शब्द होगा कंटेम्प्ट टू कोर्ट, कोर्ट की अवमानना करने के जुर्म में आपको गिरफ्तार किया जाता है।
असंगत विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर इसका जो अपना करेक्ट आंसर बैठेगा वो बैठेगा असंगत विलोम शब्द का चयन कीजिए, मतलब इसका आंसर डी दिया है सर ने, अदम महान और आज्ञा अनुज्ञा होना। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है अरण्य का पर्यायवाची होगा, बेटा अरण्य यानी वन, वाटिका उपवन बाग कानन होना चाहिए शायद, एक बार देख लेते हैं, बिल्कुल सत्य वचन है, कानन इसका सही आंसर है। अब यहां से अगर हम बात करें तो अपना पेपर शुरू होता है अब इंग्लिश का। In the olden days street theatre to village और स्मॉल लोकेलिटीज ऑफ द सिटी। इसका जो सही आंसर है आपको कहां मिलना था, यहां पर आपको मिलना था unlike in the olden days, इसके विपरीत पुराने दिनों में, no longer restricted to village और स्मॉल लोकेलिटीज ऑफ सिटी। तो उस टाइप का इसका करेक्ट जो आंसर बैठेगा बेटा आपका, जिन्होंने इसका वॉज रेस्ट्रिक्टेड बी आंसर किया है उनका करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद अब मैं आपको एक और आंसर बताने की कोशिश करूंगा। Which of the following word in the passage in the opposite word stabilization यानी स्त्रीकरण, स्त्रीकरण। तो इसका करेक्ट आंसर बेटा, इसका मतलब हो गया प्रचार, इसका आंसर हो गया रिफॉर्म। जिन्होंने डी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है which of the following word in the passage means regardless, despite. इसका सही आंसर जिसने डेस्पाइट किया है उसका बिल्कुल सही आंसर हुआ। इसके बाद फिर अगर मैं आपसे बात करूं तो अपने पास ग्रामर के क्वेश्चंस आते हैं, और ग्रामर के क्वेश्चन क्या कह रहे हैं सुन लो। Choose the correct option. The interviewer asked me my name, asked यानी ये एक्शन का सेकंड फॉर्म है और सेकंड फॉर्म का पैसिव बनता है वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। चेक कर लो वॉज किसमें है, इसमें हैड बीन तो गलत है, इसमें वॉज किसमें है ये देखो ना आप, तो इसमें वॉज है। जब एक ही ऑप्शन हो जिसमें वॉज है तो फिर वही आंसर है अपना, और तो क्या है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया इसका, डी हो गया बेटा। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं 145 की, तो ध्यान दे 145 में यहाँ पे लिखा हुआ है शुगर। शुगर होता है चीनी, और चीनी क्या होती है अनकाउंटेबल, इसको हम गिन नहीं सकते। अगर इसको हम गिन नहीं सकते तो ए या एन तो आया ही नहीं सकता। और बचा क्या द, द आता है स्पेशल, तो ये कोई स्पेशल चीनी थोड़ी है भाई, है ऐसे थोड़ी है कि बाबूजी की दुकान से चीनी लाओ वो होगी। तो यहाँ पर नो आर्टिकल आएगा क्योंकि किसी की भी नीड नहीं है। Sugar is an is an uncountable noun.
इसके बाद यहाँ से अगर मैं देखूँ आपसे तो वन फोर सिक्स वाला मामला क्या कह रहा है अपना, फ्री फ्रॉम डिस्टर्बेंस, मतलब बिल्कुल किसी शांत इसका होगा। तो यहाँ पे बेटा ट्रैंक्विल यानी कि शांत हो गया एक तरीके से। फिर यहाँ पर हो गया प्लेट डक्स एंड ड्रैक्स, यानी बहुत ही ज़्यादा तरीके से खर्च करना, मतलब स्पेंड लाविशली यानी बहुत ही ज़्यादा खर्च करना। मैथ्स के ओके जी वन फोर फाइव से, चलो जी चलो बहुत बढ़िया बात है। तो यहाँ पर हो गया आपका स्पेंड लाविशली, ज़्यादा खर्च करना बेटा, है ना। मुन्ना भाई की शादी में पैसा कुछ ज़्यादा ही खर्च हो गया, कालीन भैया बर्बाद हो गए। फिर यहाँ पर देखिए, यहाँ लिखा हुआ है she is grateful, grateful faithful to sir Thursday यानी कि on. I am not satisfied with you, with your experience. Okay, this car is for sale, ये कार भाई साहब तैयार है बेचने के लिए। तो देख लो भाई साहब, ए के अंदर डी किसमें है, ए के अंदर डी ए रहा, ए के अंदर डी ए रहा, तो दो तो वैसे गए भाई, बाईपास सर्जरी हो गई। अब दो के अंदर ऑन देख लो, तो दो के अंदर ऑन कहाँ है, यहाँ है ए, तो दो के अंदर ए है, तो दो के अंदर सी है और दो के अंदर ए है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो बी ऑप्शन इसका सही ऑप्शन हुआ। इसके बाद अगर फिर मैं बात करूं नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहां से the child for the last one hour, since या फोर के बाद टाइम आ रहा है, हैज बीन हैव बीन आंसर होगा फॉर द लास्ट। तो यहाँ पर किसका यूज है बेटा, फोर का ना, सही आंसर, बहुत बढ़िया है। फिर इसके बाद यहाँ से देखिए, यहाँ क्वेश्चन कह रहा है John said I waited for Lisa till ten o'clock, change into indirect. तो बेटा यहाँ पर वेटेड लिखा हुआ आया है और वेटेड एक्शन का सेकंड फॉर्म है और सेकंड फॉर्म चेंज होता है हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ पर हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म कहाँ है, हेड प्लस ये और हेड प्लस वेटेड, तो यही है बेटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। फिर कौन सा हो जाएगा, रुको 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 रुको, जरा सब्र करो बाबा, सब्र करो सब्र करो। यहाँ पर आई है, आई चेंज होगा फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो आंसर क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। तो जॉन सेड दैट, तो ये तो मामला ऐसे ही गलत हो गया क्योंकि सेड का सेड ही हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपका या तो ये सही है या ये सही है, जॉन टोल्ड मी दैट और जॉन टोल्ड मी दैट, यहाँ पे लिखा है आई, अगर इस आई का आई लिख दिया फिर तुम चेंज क्या कर रहे हो, तो चेंज तो करना पड़ेगा, इसलिए सी आंसर हुआ यहाँ पे। तो ये था आपका सारा का सारा इंग्लिश का जमावड़ा। अब एक सौ पाँच से राजधानी एक्सप्रेस के साथ जुड़िए और यहाँ से चलते हैं वापस, यात्रा करते हैं इस साइड की। वन ज़ीरो फाइव पे आ जाओ भाई साहब, जल्दी से 105 कहाँ है? 127, ठीक है, थोड़ा बहुत एक साथ चलते हैं इधर। ओ भाई साहब ये क्या है, वन, ये एक दो आ गए क्या सर? अच्छा अच्छा अच्छा, 105, वाह भाई वाह। लो जी, अब हम कराएंगे ये एम एस वर्ड 2019, शाबाश। एम एस वर्ड 2019 डॉक्यूमेंट के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो ज़्यादा कथनों पर विचार ना करें और सीधा आंसर से आंसर मैच करें, है ना। तो इसमें आ गया अपना केवल एक आंसर है। इसके बाद यहां से देखते हैं हम 106, 106 क्या कह रहा है? अरे भाई, वेब 3.0 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अपने पास ऑप्शन कितने हैं? चार है। पहला ऑप्शन, अरे अच्छा ये भी बड़ा कूट कूट आता है, बच्चों की जान निकालेंगे क्या पेपर वाले। चलो एक और तीन यानी बी ऑप्शन जिसने किया है उसका आंसर ये क्या होगा, यहाँ पर सही ऑप्शन होगा। इसके बाद इसके नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हुआ आपका, यहां पर देखिए, एलिफेंटियासिस किसके कारण होता है? फीता कृमि के कारण होता है। फिर देखिए बच्चे यहां पर विक्रम एस, रुको, विक्रम एस क्या है? भारत का प्रथम निजी निर्मित रॉकेट है, नासा में स्थापित है। एक मिनट रुक जाओ भाई, चलो जी बेटा, तो ये निजी रॉकेट है भाई, खुद का रॉकेट है, प्रथम निजी रॉकेट है। कपास के बीजों से प्राप्त कपास का रेखा, अ, रेशा एक पॉलीपेप्टाइड या फिर पॉलीसेकेराइड या फिर मोनोसेकेराइड या फिर पॉलीएमिनो अम्ल किस नाम से जाना जाता है? तो सर ने आंसर की में भेजा है हमारे पास पॉलीसेकेराइड। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन का मतलब क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन यानी कि गुणों में परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन यानी कि शक्ल में परिवर्तन। बिफोर मेकअप आफ्टर मेकअप भौतिक परिवर्तन। आगे बात समझ? तो यहां से अपना करेक्ट आंसर हो गया रात 110। 110 में सर जी ने पकाए जाने पर सब्जी का नरम होना, तो ये हो गया पकाए जाने पर सब्जी का नरम होना। अब वापस ठोस कैसे होगा? नहीं होगा। तो यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 111, बोना ग्रह सीरीज किसके मध्य स्थित है? तो यहां पर अपने पास 111 में सर ने की के अंदर टिक करके भेजा है भाई साहब, कौन सा अभी बता देते हैं आपको, चिंता ना करें आप।
तो यहाँ पर देखिए बृहस्पति और मंगल ग्रह, तो बृहस्पति और मंगल ग्रह, पृथ्वी की सतह से भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई लगभग कितनी है? छत्तीस हजार किलोमीटर आंसर दिया है गुरुजी ने। फिर देखिए यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग का प्रमुख कारण है? तापमान बढ़ रहा है, विकिरणा ही प्रमुख कारण है भाई इसका। आई कि नहीं आई बात समझ? रुक जाइए यहाँ से एक मिनट थोड़ा सा रुकिए, बहुत बढ़िया बात है। तो यहाँ पर 113 में, मतलब 113, 113 में यहाँ से करेक्ट आंसर बैठेगा अपना सी, यानी कि आईआर किरणों का CO2 और H2O द्वारा पुनः विकिरण करना। फिर लिखा हुआ है यहाँ से 114, 114 का आंसर है, रुक जाओ क्या आंसर है, क्वेश्चन पढ़ लो पहले। आर्टिफिशियल रेनिंग और क्लाउड सीडिंग के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल क्या होती है? मूवीज के अंदर बारिश का सीन करते हैं ना, तो जब मूवीज के अंदर बारिश का सीन करते हैं तो बारिश आने का इंतजार थोड़ी करते हैं कि बारिश आएगी जब पिक्चर बनाएंगे, वो कृत्रिम बारिश कर देते हैं। और कृत्रिम बारिश के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? सिल्वर। तो यहाँ से सिल्वर आयोडाइड। निम्नलिखित में से किसमें लॉरिक एसिड होता है जिसका उपयोग कुछ संक्रमणों के इलाज के लिए किया जाता है और मॉइस्चराइजिंग क्रीम के निर्माण में भी किया जाता है? तो 115 में सर ने सरसों का तेल कहा है हमें, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सरसों का तेल। इसके बाद यहाँ पर क्या हुआ आंसर? 116 बेटा, इस 116 में तो मैं डायरेक्ट आपको आंसर ही बता पाऊंगा। 27 सेंटीमीटर इसका सही आंसर है। और अगर मैं आगे बात करूं 27 सेंटीमीटर के बाद 117 से अगर हम बात करें बेटा, तो जल्दी से मैं आंसर टिक करूंगा, आप ध्यान रहे देखिए मैथ्स का मामला है। लो जी बेटा यहाँ से लो, 117 में अपना आंसर है ए। 118 में आंसर है यदि केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, अनुसरण करता है, तो यहाँ पर यदि केवल निष्कर्ष दो यानी कि बी आंसर है बेटा इसमें। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे तो यहाँ पर तीन वर्ष आंसर होगा एक सौ उन्नीस का। एक सौ बीस की बात करें सुधीर और संजय की, तो एक सौ बीस में बीस वर्ष आंसर है। इसके बाद एक सौ इक्कीस की अगर मैं बात करूं आपसे तो अड़तालीस इयर्स आंसर होगा। और एक सौ इक्कीस के बाद एक सौ बाईस से हम बात करते हैं बेटा, ठीक है, एक सौ बाईस से आ जाइए। एक सौ बाईस में अपने पास करेक्ट ऑप्शन निकलता है ए।
जिन्होंने 122 में अगर ए आंसर दिया है तो उसका आंसर करेक्ट होगा। फिर बात करूं मैं 123 की, तो 123 में आंसर होगा बेटा 54। एक घन की सभी सतह को लाल रंग से रंगा जाए, इसे समान आकार के 125 छोटे घनों में काटा जाता है, तो कितने घनों की एक सतह रंगी जाती है? इसके बाद यहाँ से देखिए दो एक दो अंकों की संख्या इस प्रकार, यानी कि 124, 124 का आपका आंसर होगा बेटा 26। इस भाई का जिसका भी पेपर है उसका सही गया है बेटा। फिर देखिए यहाँ पर 125, उत्तर पूर्व आंसर है 125 का। 126 की अगर मैं आपसे बात करूं तो यहाँ पर ध्यान दे बेटा, 126 का जो सही आंसर होगा 184, बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर 184। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ 184। इसके बाद 127 की बात करें तो 65 आंसर होगा नंबर 127। 128 की अगर मैं बात करूं तो 16 आंसर होगा 16। एक सौ उनतीस की अगर हम बात करें तो एक सौ उनतीस में आपका आंसर होगा 531, इस भाई का सही है। और 130 की अगर हम बात करें तो 130 में आंसर होगा चाचा। क्या आंसर होगा? चाचा। और इस तरीके से आपका ये आज का कंप्लीट सोल्यूशन समाप्त होता है। और मैं घोषणा करता हूं कि जल्दी से इस इवेंट की समाप्ति और आपके लिए आज रात को, मतलब अभी थोड़ी देर बाद में High Court LDC का इवेंट होगा, तो उसमें आप सभी पधारें। सोमवार से वापस शुरू करते हैं High Court LDC को। आज के लिए बस इतना ही। Best of luck, thank you.